Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. Hindi medium के चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और साथ ही साथ ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ आज मैं उपस्थित हूं आपके लिए आपकी टर्म टू, जी हां, सत्र दो की परीक्षाओं के सैंपल पेपर के साथ CBSE sample paper का सॉल्यूशन आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो ध्यान से देखिएगा, अच्छे से समझिएगा, एकदम एकाग्रचित होकर कंसंट्रेशन के साथ बैठिएगा ताकि आपको हर एक प्रश्न अच्छे से समझ में आए, प्रश्न के उत्तर सही से आप लिख पाएं और किस तरह के कौन से प्रश्न को कितने शब्दों में लिखना होगा, सारा कुछ डिटेल आज आप इस वीडियो में देखेंगे। यदि आप ये वीडियो ध्यान से देखते हैं तो आई प्रॉमिस कि आप हिंदी में बहुत अच्छे अंक प्राप्त करेंगे बेटा। तो ध्यान से देखिएगा और साथ ही साथ हर एक प्रश्न के जो शब्द हैं उन शब्दों के अर्थ समझने की कोशिश कीजिएगा ताकि जो भी आप उत्तर लिखेंगे उसमें आपको आसानी हो। तैयार हैं? चलिए चलते हैं CBSE sample question paper with solution और पेपर नंबर वन जो कि आपकी टर्म टू एग्जाम आने वाले हैं। और हम सब जानते हैं कि परीक्षा में यदि हमने थोड़ी सी भी लापरवाही की तो बाद में हम कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन हाँ, परीक्षा से पूर्व यदि हम भरसक प्रयास से जुटे रहे, कड़ी मेहनत से जुटे रहे और अपनी लगन, मेहनत और समर्पण भाव के साथ तैयारी कर ली, तब फिर परिणाम से जो मुस्कुराहट आपके चेहरे पर, आपके पेरेंट्स के चेहरे पर और आपके टीचर्स के चेहरे पर आएगी, उसका अंदाजा लगाना भी बहुत सुखद अनुभव है। आइए चलते हैं हम प्रश्न जो प्रतिदर्श प्रश्न पत्र है, सैंपल पेपर है, उसका समाधान करते हैं। द्वितीय सत्र मीन्स टर्म टू आपको पता ही है, विषय हिंदी ए, ठीक है। हम कोर्स ए जिसका की कोड है डबल जीरो टू, ध्यान से देख लीजिए कि जो हमारा कोर्स ए है उसका कोड है डबल जीरो टू। जब आप परीक्षा में जो आपकी उत्तर पुस्तिका रहेगी उसमें आप लिखेंगे तो गलती नहीं करना है, कोई भूल नहीं करना है, आराम से रीड करना है सारे इंस्ट्रक्शंस, ठीक है। जो भी सामान्य निर्देश दिए जाएंगे उनको आपको आराम से पढ़ना है, रीडिंग टाइम भी होगा ही, ठीक है। यहां पर जैसे निर्धारित समय आपके पास रहेंगे दो घंटे। अब इस दो घंटे में आपको ध्यानपूर्वक प्रश्नों को भी पढ़ना है, पढ़कर समझना भी है और हर एक प्रश्न का उत्तर भी गंभीरतापूर्वक लिखना है। अब क्या होता है कि परीक्षा हॉल में जाते ही हमें थोड़ी सी घबराहट होने लगती है, है ना, लेकिन नहीं घबराना है। अभी यदि आप ये सैंपल पेपर देख रहे हैं तो अपने फ्रेंड्स को भी कहिएगा कि देखें, ताकि उनको भी ये घबराहट का सामना ना करना पड़े बेटा।
बिल्कुल तैयार रहिए, इस तरह से इस प्रश्न पत्र को देखिए, इस समाधान को देखिए, इस वीडियो को देखिए कि आप आज ही बोर्ड की परीक्षा दे रहे हैं, ठीक है। तो गंभीरता पूर्वक हम यहाँ पर पूरा समाधान करेंगे, एक एक शब्द, एक एक प्रश्न की डिटेल मैं बताऊंगी आपको। तो आइए चलते हैं सबसे पहले कि हम ये जो निर्देश हैं उनको किस तरह से हमें पढ़ना चाहिए। अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, फ्रंट पेज जो हमारा क्वेश्चन पेपर रहता है उसको पलट दिया, निर्देश नहीं पढ़े हैं और फिर हम कंफ्यूज होते रहते हैं सारे पेपर में। जो लिखना चाहिए था वो रह जाता है और फिर घर आकर देखते हैं ओ शिट, ये तो मैं कर सकता था, लेकिन अब पछता है होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। तो पूर्व हमें कुछ भी कार्य करने से पहले एकदम कमर कस के तैयार हो जाना है, ठीक है। देखिए ये है सैंपल पेपर 2021-2, जो कि आप लोग अभी परीक्षा देने वाले हैं, द्वितीय सत्र अर्थात टर्म टू का पेपर देने वाले हैं। विषय है हिंदी, ए कोड है डबल जीरो टू। निर्धारित समय रहेंगे आपके पास दो घंटे। सामान्य निर्देश ध्यानपूर्वक सुनिएगा। इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, खंड क और खंड ख, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। यथासंभव सभी प्रश्नों के उत्तर क्रम अनुसार ही लिखिए। क्रम अनुसार लिखने से बहुत अच्छा रहता है, ताकि क्योंकि जो बाद में रचनात्मक लेखन है हम उसमें लिखते लिखते अपनी क्रिएटिविटी इतने आराम से करने लगते हैं कि बाद में फिर प्रश्नों के उत्तर लिखने का समय ही नहीं रहता। तो कोशिश कीजिएगा, अभी आप बिल्कुल इसी तरह से बैठिए कि आप बस मैं तो पेपर दे रहा हूं, बोर्ड परीक्षा दे रहा हूं मैं, ठीक है। तो इसी तरह से आपको हर एक क्रम अनुसार यदि उत्तर लिखेंगे तो बहुत सही रहेगा। तो इस सलाह को भी माने आप। लेखन कार्य में स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। अब होता क्या है कि एक दो पेज तो हम बड़े आराम से लिखते हैं, अच्छा अच्छा दो घंटे हैं कर लेंगे, लिखे जा रहे हैं आराम से, सोच भी बहुत रहे हैं, लेकिन जब देखा अरे डेढ़ घंटा हो गया, सिर्फ आधा घंटा, हम चलते हैं बिल्कुल अपनी सिलाई मशीन की तरह कट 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 करते जाते हैं कैंची की तरह, और वो जो राइटिंग रहती है वो पढ़ने योग्य नहीं रहती, तो फिर वहां पर आपके अंक कटने लगते हैं, क्योंकि आप जो सोच रहे हैं, कहीं अक्षरों को काट रहे हैं, कहीं हर कुछ लिख रहे हैं, समझ में नहीं आता। अर्थात आपको अपनी स्पीड स्टार्टिंग से ही तेज रखनी होगी, क्योंकि आप भली भांति जानते हैं कि लैंग्वेज हमेशा अधिक कंटेंट चाहिए उसको, जो भी उसने पूछा है उतने शब्द आपको देने होंगे, ठीक है। खंड का में कुल तीन प्रश्न है। दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए इनके उप प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न केवल तीन है, लेकिन इनके उप प्रश्न मींस सब क्वेश्चंस भी हैं। तो जो भी वहां पर निर्देश दिए होंगे उनको आपको अच्छे से करना है। अभी हम देखेंगे ना।
पांचवा है आपका निर्देश कि खंड का में कुल चार प्रश्न है। खंड का में कितने हैं? तीन। और खंड खा में कितने हैं? चार। सभी प्रश्नों के साथ विकल्प भी दिए गए हैं। हम पांचवें पॉइंट की बात कर रहे हैं, खंड ख की। निर्देश अनुसार विकल्प का ध्यान रखते हुए चारों प्रश्नों के उत्तर देना है, ठीक है। तो ये सामान्य निर्देश आप बहुत ध्यान से पढ़िए और जो भी अभी मैंने आपको बोला वो ध्यान से सुनना है। और पूर्णांक तो आपको पता ही है। और सुन लीजिए कि 40 नंबर का पेपर होने वाला है, हमारा परीक्षा होने वाली है। उसी आधार पर हमें अंक यहाँ पर बिल्कुल निर्धारित किए गए हैं। आइए चलते हैं आगे। अब ध्यान से दीजिए, हम पहुंच गए हैं खंड का पर, जो कि हमारी पाठ्य पुस्तक कौन सी है, हमारी मेन पाठ्य पुस्तिका क्षितिज, और पूरक पाठ्य पुस्तिका है हमारी कृतिका। तो ये जो खंड का है वो हमारी पाठ्य पुस्तक से है, ठीक है। पहला प्रश्न इसमें है, कितने प्रश्न दिए हैं पता है आपको? तीन मेन क्वेश्चंस हैं और सब क्वेश्चंस मींस उप प्रश्न भी दिए गए हैं, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 25 से 30 शब्दों में लिखिए। अब बच्चे क्या करते हैं, मान लीजिए फादर कामिल बुल्के बहुत अच्छे व्यक्ति थे, उनको ये काम आता था, ये भी सभी की मदद करते थे। अब उनको लिखेंगे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक पंक्ति में गिनेंगे, अच्छा दस न, दस आ गए तो दो लाइन काफी है, ढाई लाइन काफी है। नहीं बेटा, ध्यान से सुनिएगा कि ये जो पच्चीस या तीस शब्दों में उत्तर लिखने की बात जो की जा रही है, उसमें हम सहायक क्रियाओं को नहीं जोड़ते हैं, जैसे से, थे, हैं, है ना, वे, इन शब्दों को नहीं जोड़ा जाता है। तो आप कैलकुलेट कर लीजिए, मान लीजिए ये लिखा है कि फादर कामिल बुल्के संकल्प से सन्यासी थे, यहाँ कितने शब्द हैं? एक दो तीन चार पांच, इसमें सिर्फ पांच शब्द हैं। यहाँ पर सुनिएगा, यदि पांच शब्द हम इस तरह से लिखेंगे तो हमें पांच लाइन तो लिखनी होगी हमारी कॉपी की। आप से, से या थे या ऐसा था, इनको कैलकुलेट नहीं करते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए आपने पांच या सात, अधिक से अधिक सात शब्द ही आप लिख पाएंगे अपनी एक जो प्रश्न उत्तर पुस्तिका रहेगी, ठीक है। तो उसमें आप इस हिसाब से फिर उत्तरों का निर्माण करेंगे कि हमें लगभग 25 से 30 शब्दों में उत्तर लिखना है, मन से नहीं। लेखक के इस कथन के आधार पर सिद्ध कीजिए कि फादर का जीवन परंपरागत सन्यासियों से किस प्रकार अलग था। ये पाठ है हमारा तेरह, मानवीय करुणा की दिव्य चमक, हमारी पाठ्य पुस्तिका क्षितिज का, ठीक है। फादर कामिल बुल्के की बात की जा रही है। अब हम 25 से 30 शब्दों में किस तरह से इसका उत्तर लिख सकते हैं वो देखिए। यहां पर हम पॉइंट टू पॉइंट चलेंगे, ठीक है। तो बहुत ध्यान से देखते जाइएगा और जब आप एक बार और वीडियो को देखेंगे तो अपने साथ में कॉपी और पेन लेकर भी बैठिएगा कि आप सिर्फ आप ये सोचेंगे कि मैं परीक्षा ही दे रहा हूं या दे रही हूं।
उत्तर देखिए बेटा, ये जो इतना सारा लिखा है ना, आप कहेंगे इतना सारा, ये 25-30 शब्द माने गए हैं। सन्यासी के परंपरागत स्वरूप में मोह त्याग कर सामान्यतः समाज से पलायन कर जाने की प्रवृत्ति। जो परंपरागत सन्यासी रहते हैं वो क्या करते हैं, अपना घर बार छोड़कर मोह माया त्याग कर पलायन कर जाते हैं, दूर चले जाते हैं। दूसरा पॉइंट क्या है, हर एक को जब किसी के बारे में विशेषताएं पूछी जाती हैं तो आपको पॉइंट्स में लिखना चाहिए। जब पॉइंट्स में लिखते हैं तो नंबर अच्छे मिलते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है, फादर कामिल बुल्के द्वारा परंपरागत सन्यासी प्रवृत्ति से अलग नई परंपरा की स्थापना, क्योंकि उन्होंने सो ऐसा नहीं किया, अर्थात जो भी सन्यासी की परिभाषा मिली या दी उन्होंने, वो परंपरागत सन्यासी से एकदम अलग। क्लियर। तीसरा पॉइंट है, कॉलेज में अध्ययन एवं अध्यापन प्रियजनों के प्रति मोह, प्रेम व अपनत्व, ये था उनमें। तीस, चौथा है, प्रियजनों के घर समय समय पर आना जाना, संकट के समय सहानुभूति रख उन्हें धैर्य बंधाना आदि। तब जाकर वो परीक्षा में जो चेकर्स रहेंगे वो आपको दो में से दो नंबर देंगे। समझ में आया बेटा? तो इस तरह से आपको बड़े सुंदर और सटीक शब्दों में वाक्य निर्मित करके उत्तर लिखना है। अब ये कौन से पैराग्राफ में होगा वो भी हम देखेंगे कि कहाँ हमने पढ़ा था ये। तो देखिए, व्याख्या लेखक ने कब बताया था कि लेखक के अनुसार फादर कामिल बुल्के केवल संकल्प से सन्यासी थे, मन से नहीं। ये पाठ्य पुस्तिका के पेज है, इसी में से वो उत्तर गया है। सन्यासी के परंपरागत स्वरूप में मोह त्याग कर समाज से पलायन कर जाने की प्रवृत्ति होती है, किंतु फादर में एक सच्चे सन्यासी के समान मानवीय गुणों का समावेश था। वे परोपकारी थे। उन्होंने परंपरागत सन्यासी से अलग एक नई परंपरा की स्थापना की। उन्होंने आत्मनिर्भरता के उद्देश्य से कॉलेज में अध्ययन एवं अध्यापन कार्य भी किया। अपने सभी प्रियजनों के प्रति उनके मन में मोह, प्रेम और अपनत्व का भाव था। वे सभी के घर समय-समय पर आते जाते और संकट के समय उनके प्रति सहानुभूति रखकर उन्हें ढांढस बंधाते थे। ये जो पैराग्राफ है वो हमारी पाठ्य पुस्तक का है और पॉइंट किस तरह से लिखना है वो अभी आपने देखा और सुना। इसी का सब क्वेश्चन मीन्स पहले का ख पर चलते हैं हम। अब एक और प्रश्न आया कि फादर की उपस्थिति लेखक को देवदार की छाया के समान क्यों लगती थी, पाठ के आधार पर सिद्ध कीजिए।
अब क्या करना है, कितना अच्छे से बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बताया है क्यों लगती थी। मानवीय गुणों से परिपूर्ण व्यक्तित्व व सबके लिए कल्याण की कामना, इतने अच्छे से लिखना है। परम हितैषी के समान लोगों को आशीर्वचनों से सराबोर कर देना। भरपूर वात्सल्य से भरी नीली आंखों में तैरता अपनापन। उपर्युक्त कारणों से फादर की उपस्थिति देवदार की छाया जैसी लगना, कि क्यों उनको लेखक ने देवदार की छाया जैसा कहा। अब इसकी व्याख्या देखते हैं कि कहाँ दिया है ये हमारी पाठ्य पुस्तक में, ताकि हम भी देखें। देखिए, फादर कामिल मानवीय गुणों से युक्त आदर्श व्यक्तित्व थे, जिनके मन में सबके प्रति कल्याण की भावना थी। उनकी वात्सल्य भाव से परिपूर्ण नीली आंखों में तैरता अपनत्व मन को शांति प्रदान करता था। फादर अपने प्रियजनों के घर घरेलू संस्कारों में पुरोहित और अग्रज की तरह उपस्थित होकर सबको आशीर्वचनों से भर देते थे। अग्रज समझते हैं बड़े भाई, अनुज छोटे भाई, ठीक है। जिस प्रकार देवदार का विशाल वृक्ष सबको छाया और शीतलता प्रदान करता है, उसी प्रकार लेखक को फादर की उपस्थिति देवदार सघ देवदार के सघन वृक्ष की छाया के समान शीतलता, संरक्षण तथा मन को शांति प्रदान करने वाली प्रतीत होती थी। चलते हैं आगे। खंड का का पहले का ही है तीसरा ग। क्या सनक सकारात्मक भी हो सकती है? सकारात्मक सनक की जीवन में क्या भूमिका हो सकती है? सटीक उदाहरणों द्वारा अपने विचार प्रकट कीजिए। बताइए, क्या सनक का भी कोई सकारात्मक रूप हो सकता है? आइए देखते हैं कि किस तरह से इसके उत्तर को लिखा जा सकता है। सनक अर्थात धुन का पक्का होना, लगन, मेहनत तथा ईमानदारी से काम करने की सनक सकारात्मक सनक। यहां पर आप देखिए कि सनक अर्थात धुन का पक्का, जिद, जुनून, ठीक है, जिसमें लगन, मेहनत, ईमानदारी से अपने कार्य करने की इच्छा हो, उसको हम सनक, सकारात्मक सनक के अंतर्गत रखेंगे। और क्या है, वैज्ञानिकों, महापुरुषों तथा समाज सेवियों के उदाहरण हैं कि उनमें सकारात्मक सनक थी या है, तभी जाकर समाज में कुछ नए-नए परिवर्तन आते हैं। आजादी के मतवाले क्रांतिकारी, सामाजिक बुराइयों को समूल नष्ट करने की ठानने वाले समाज सुधारक, पहाड़ काटकर रास्ता बनाने वाले दशरथ मांझी जैसे सकारात्मक सनक वाले व्यक्तियों के उदाहरण आएंगे इसमें। अब देखिए कि ये क्या है। यस, हाँ, सनक का सकारात्मक रूप भी हो सकता है। सनक अर्थात धुन का पक्का होना, अपना जिद से कार्य को करना, जुनून के साथ कार्य को करना। ऐसी सापेक्ष सनक अर्थात लगन, मेहनत तथा ईमानदारी से काम करने की सनक सकारात्मक होती है और इसके परिणाम भी अच्छे ही निकलेंगे। जिस कार्य को हम सकारात्मक रूप से करेंगे परिणाम भी अच्छे निकलेंगे। इससे आत्मविश्वास बढ़ता है। आचार्य चाणक्य जैसी सकारात्मक सनक से युक्त महापुरुष थे। उन्होंने बड़ी बड़ी विपदाओं की चिंता किए बिना एक सामान्य बालक को सम्राट बनाने की ठान ली और वही हुआ। यह बछेंद्री पाल की सकारात्मक सनक ही थी कि उन्हें एवरेस्ट की चोटी तक पहुंचा दिया। ठीक है, महात्मा गांधी की सनक ने बिना हथियारों के अंग्रेजों की दासता से भारत को मुक्ति दिलाई। आजादी के मतवाले क्रांतिकारियों को आजादी प्राप्त करने की सकारात्मक सनक थी। सामाजिक बुराइयों को समूल नष्ट करने की ठानने वाले, समाज का नव निर्माण करने वाले समाज सुधारक ऐसे ही सकारात्मक सनक के उदाहरण हैं। और चलते हैं पहले प्रश्न का ही चौथा अर्थात घ, लखनवी अंदाज शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित सिद्ध कीजिए। लखनवी अंदाज पाठ का नाम है, तो वो शीर्षक क्यों रखा गया, क्या वो शीर्षक सही है या फिर इसके अलावा कुछ और भी हो सकता है? आइए देखते हैं। विषय वस्तु से शीर्षक के पूरी तरह मेल खाने में ही शीर्षक की सार्थकता। जो भी शीर्ष समझते हैं, ऊपर एकदम सर्वोपरि जो दिखाई दे शीर्ष पर, यदि उसी से कुछ मेल खाता जोता <laughs> मेल खाता हुआ जो चैप्टर आता है उससे उसकी समझ में आती है कि हाँ ये शीर्षक सही है। लखनवी अंदाज शीर्षक की कथानक से पूर्णतः संबद्धता, झूठी नवाबी शान, दिखावा, सनक, नजाकत आदि का वर्णन किया है। लेखक को दिखाने के लिए खीरे की फांकें सूंघ कर खिड़की से बाहर फेंकने वाली घटना का उल्लेख आदि लखनवी अंदाज की ओर संकेत करता है, इंडिकेट करता है। आइए देखते हैं कि किस तरह से ये हमारे पाठ में दिया है और कौन से पैराग्राफ का है। देखिए, लखनवी अंदाज कहानी का पूर्ण कथानक लखनऊ के रईस नवाब के खानदानी नवाबी अंदाज के आ, प्रदर्शन को व्यक्त करता है।
वर्षों पूर्व नवाबी छिन जाने के बावजूद आज भी वे लोग अपनी झूठी शान और तौर तरीकों का ही दिखावा करते हैं। कहानी में नवाब साहब द्वारा खीरे को सूंघकर स्वाद का आनंद लेना और उधर की तृप्ति हो जाने की घटना उनकी इसी झूठी नवाबी शान को व्यक्त करती है। विषय वस्तु से शीर्षक के पूरी तरह मेल खाने में ही शीर्षक की सार्थकता है। इस दृष्टि से कहानी का शीर्षक पूर्णतः सार्थक है। जब भी आप किसी शीर्षक के बारे में लिख रहे हों तो अंत में हमें ये लिखना ही लिखना है कि अतः जो भी शीर्षक दिया गया है वो कहानी की कथा वस्तु से मेल खा रहा है, अर्थात जो शीर्षक है वो उपयुक्त है। ठीक है बेटा। प्रश्न दूसरा, खंड काका ही प्रश्न दूसरा। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन उत्तरों को 25-30 शब्दों में लिखिए। किन्हीं तीन को, ठीक है। उत्साह कविता के शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित स्पष्ट कीजिए कि कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने इस कविता का नाम उत्साह क्यों रखा। अब हमें टाइटल मतलब जो शीर्षक है उसकी सार्थकता बतानी है और पॉइंट्स में बताएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। उत्साह कविता एक आह्वान गीत। कविता समाज में क्रांति और उत्साह की भावना का संचार करने के लिए उद्देश्य परक सृजन से प्रेरित, बादल की गर्जना एवं क्रांति के माध्यम से लोगों के जीवन में उत्साह का संचार, प्रकृति में नवजीवन का समावेश, क्रांति चेतना का शंखनाद आदि शीर्षक की सार्थकता के आधार। समझ में आया? देखते हैं कि जो चैप्टर है, जो कविता है, उसमें किस तरह से दिया गया है कि आखिर कविता का जो टाइटल है वो क्यों रखा गया उत्साह। तो आइए देखते हैं। यह कविता एक आह्वान गीत है और आह्वान समझते हैं बुलाना, किसी को प्रार्थना करना, किसी को आह्वान करना या आह्वान बुलाना, पुकारना, ठीक है। यह कविता एक आह्वान गीत है। आह्वान गीत उत्साह का संचार करने के उद्देश्य से लिखे जाते हैं। जितने भी जो भी आह्वान गीत होते हैं या जिसमें पुकार की जाती है हृदय से, सच्चे मन से, प्रेम से, तो वहां पर उत्साह संचार करने के उद्देश्य से ही लिखे जाते हैं। कवि ने बादलों की गर्जना को उत्साह का प्रतीक माना है। गर्जना, तभी तो जो पहली पंक्ति है लिखा है ना, बादल गरजो घेर घेर घोर गगन धाराधर ओ, ठीक है। बादलों की गर्जना नवसृजन, नवजीवन का प्रतीक है, क्योंकि जब बादल गरजेंगे तो नई चेतना उत्पन्न होगी। कवि अपेक्षा करता है कि लोग बादलों की गर्जना से उदासीनता छोड़ उत्साहित हो जाएंगे। जो विकल विकल थे, जो व्याकुल थे, जो तड़प रहे थे, जो पानी की एक बूंद के लिए तरस रहे थे, जब वो बादल के गर्जने की आवाज सुनेंगे तो उनके मन में नवजीवन, नव प्रेरणा, नई चेतना का उत्पन्न होगी ना, और उनके मन में उत्साह जागृत होगा। प्रकृति में नवजीवन के समावेश और जनमानस में क्रांति चेतना के शंखनाद के लिए उत्साह की आवश्यकता होती ही है। ध्यान से देखिएगा इसको कि प्रकृति में जब भी नवजीवन का समावेश या जनमानस में क्रांति चेतना के शंखनाद के लिए उत्साह की आवश्यकता तो होती है। किसी भी नए कार्य को जब हम करते हैं या अंजाम देने के लिए आगे खड़े होते हैं तो यूं यदि आलस्य के साथ जाएंगे तो उसका परिणाम सही हो ही नहीं सकता। अर्थात हमें पूरी ऊर्जा के साथ, पूरे उत्साह के साथ नए कार्य को शुभारंभ की तरफ ले जाना होता है। ऐसी अपेक्षा करते हुए ही कवि ने कविता का शीर्षक उत्साह रखा है, जो पूर्णतः सार्थक है। ठीक है, चलते हैं खा, दूसरे का खा। इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में फागुन के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है, उसे अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए। बताइए कि आपने टर्म टू के जो चैप्टर्स थे उसमें ऐसी कौन सी कविता पढ़ी है जिसमें फागुन के महीने का वर्णन है? अट नहीं रही है। यस, उत्साह पक्का अट नहीं रही है। ओके, कवि निराला जी की ही कविता है। यस, निराला कृत अट नहीं रही है कविता में चित्रित फागुन के अप्रतिम सौंदर्य की अपने शब्दों में कलात्मक अभिव्यक्ति। फागुन की सर्वव्यापक आभा एवं उसके अद्भुत सौंदर्य की व्यापकता का उल्लेख। अद्भुत सौंदर्य, कितना अच्छा वर्णन किया है कवि ने। प्रकृति में सौंदर्य एवं उल्लास का समावेश, कण कण का फागुन के रंग में रंग जाना, संपूर्ण प्रकृति का पूर्ण रूप से दुल्हन की तरह सज जाना, ये सारा कुछ कविता अट नहीं रही में कवि निराला जी ने बहुत ही सुंदर तरीके से दिखाया है। इस सत्र में पढ़ी गई कविता अट नहीं रही है में कवि निराला ने फागुन मास में, देखिए बेटा जो पॉइंट्स हैं, जब आप पॉइंट्स लिखेंगे किसी भी उत्तर में तो आप दो तीन पॉइंट्स लिख देंगे, फिर उसकी आप व्याख्या करेंगे, जिससे आपको जितने भी अंक का प्रश्न दिया जाएगा डेफिनेटली आपको उतने ही अंक मिलेंगे। बस आप ध्यान से अपने मन और मस्तिष्क को खुला करके रखिए और ध्यानपूर्वक सुनिए और देखिए। इस सत्र में पढ़ी गई कविता, फिर ये आप पूरा उत्तर लिख रहे हैं, अट नहीं रही है कवि निराला ने फागुन मास में प्रकृति की सुंदरता एवं व्यापकता का वर्णन किया है। सुंदरता और व्यापकता, ठीक है। फागुन में वृक्षों की डालियां हरे और लाल नव पल्लवों और रंग बिरंगे पुष्पों से लद जाती हैं। सुवासित पवन, उल्लासपूर्ण वातावरण और फागुन की सुंदरता का प्रभाव मनुष्यों के मन पर भी पड़ता है। बिल्कुल, चारों ओर उल्लास और उत्साह दिखाई देता है। प्रकृति का सौंदर्य कहीं सांस लेता हुआ तो कहीं आकाश में उड़ता हुआ सर्वत्र दिखाई देता है। सर्वत्र मीन्स हर जगह। कहा है ना कवि ने, आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है, पत्तों से लदी डाल कहीं हरी कहीं लाल। ऐसा प्रतीत होता है मानो फागुन स्वयं अपने सौंदर्य को समेट ही नहीं पा रहा है, अट नहीं रही है, मतलब समा नहीं रही है। वो इतना सौंदर्य है फागुन का कि फागुन स्वयं अपने सौंदर्य को नहीं समेट पा रहा है, उसको एकत्रित नहीं कर पा रहा है, असीमित। अब देखिए, इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में कोरी भावुकता ना होकर जीवन में संचित किए अनुभवों की अनिवार्य सीख है? बताइए। कविता के नाम के साथ कथन की पुष्टि के लिए उपयुक्त तर्क भी प्रस्तुत कीजिए कि आपने इस सत्र में कौन सी कविता पढ़ी है जो कोरी भावुकता नहीं है। सिर्फ कोरी भावुकता मीन्स सिर्फ भावनात्मक ही नहीं है, उसमें जीवन के संचित किए गए अनुभवों की अनिवार्य सीख है। कौन सी कविता थी जिसमें जीवन के अनुभवों की सीख दी जा रही थी, सीख दी जा रही थी? मैं बार बार आपको हिंट कर रही हूं कि सीख दी जा रही थी, बताइए। यस, ऋतुराज जी द्वारा रचित कन्यादान कविता में मां अपनी बेटी को सीख देती है, इसलिए मैं बार बार सीख शब्द को आपके समक्ष बोल रही थी। ऋतुराज कृत कन्यादान कविता विदाई के समय मां की केवल भावुकता प्रदर्शन नहीं देती, ठीक है, जीवन में संचित अनुभव पर आधारित उपदेश, सौंदर्य व वस्त्र आभूषणों पर न रीझना, मानसिक रूप से दृढ़ बनना आदि, स्वयं को किसी के सामने लड़की जैसा ना दिखाने आदि की व्यवहारिक सीख। अब देखिए किस तरह से हम करेंगे इसकी व्याख्या। ऋतुराज कृत कन्यादान कविता में, हाँ, जब भी आपसे कोई कविता के बारे में कुछ भी पूछा जाए या तो आशय स्पष्ट कीजिए तो कवि का नाम जरूर लिख दीजिएगा। इससे आपका जो चेकर होंगे वो समझेंगे कि बच्चा पढ़ाई करता है, उसको सब कुछ पता है।
ऋतुराज कृत कन्यादान कविता में वर्णित मां परंपरागत मां से पूर्णतः भिन्न है। वो आज के समाज में फैली विकृतियों और नारी के साथ हो रहे शोषण के प्रति सचेत है। इसीलिए वह अपनी बेटी की विदाई के समय कोरी भावुकता का प्रदर्शन नहीं करती, बल्कि अपने जीवन में संचित अनुभवों के आधार पर वह उसे सौंदर्य एवं वस्त्र आभूषणों पर ना रीझने और मानसिक रूप से दृढ़ बनने का संदेश देती है। साथ ही वह बेटी को नम्रता और संस्कार युक्त होने के साथ साथ स्वयं को किसी के सामने लड़की जैसा अबला ना दिखाने और शोषण का शिकार ना होने की व्यवहारिक सीख भी देती है। तो यहाँ पर हमने कन्यादान कविता में भली भांति पढ़ा था कि कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के। पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना, लड़की हो पर लड़की की तरह दिखाई मत देना। ये जो सीख दी गई है माँ के द्वारा, वो सिर्फ भावनात्मक नहीं है बल्कि उसके अनुभवों के आधार पर दी जा रही है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता की अंतिम पंक्तियां आपको प्रभावित करती हैं और क्यों? अब देखिए, ये जो टर्म टू है उसमें आपने कौन सी कविता पढ़ी जिसकी अंतिम पंक्तियां आपको प्रभावित करती हैं और क्यों? कितनी कविताएं पढ़ी इस सत्र में हमने? सिर्फ दो। कौन कौन सी? उत्साह अट नहीं रही है और कन्यादान। उन्हीं से होगा ना, उसके अलावा क्या है? कुछ नहीं, तो डरने की जरूरत नहीं है। देखिए, कन्यादान आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। उत्साह विकल विकल उन्मन थे उन्मन बादल गरजो, अट नहीं रही है, कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्रीपट नहीं रही है। इनमें से किसी एक कविता की उल्लिखित अंतिम काव्य पंक्तियों के प्रभावित करने एवं प्रिय होने के कारणों का तर्क सहित आपको उत्तर देना है कि या तो आपको उत्साह लगी होगी या अट नहीं रही है या फिर कन्यादान, तो उसकी जो अंतिम पंक्तियां हैं उनका आपको वर्णन करना है। ओके, इस सत्र में पढ़ी गई पढ़ी गई अट नहीं रही कविता की अंतिम पंक्तियां। कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है, ने मुझे बहुत प्रभावित किया। क्यों? देखते हैं। इसमें कवि ने मास में प्रकृति की सुंदरता का व्यापक, सजीव एवं चित्रात्मक वर्णन किया है। फागुन मास में प्राकृतिक सौंदर्य अपने चरम पर होता है। चरम पर समझते हैं ना, शीर्ष पर, एकदम ऊपर।
पतझड़ में ठूंठ बने वृक्षों की डालियां वसंत ऋतु के आते ही हरे और लाल नव पल्लवों और रंग बिरंगे पुष्पों से लद जाती हैं। चारों ओर का वातावरण पुष्पों की सुगंध से सुवासित हो जाता है। सुगंधित भी लिख सकते हैं, सुवासित बहुत अच्छा शब्द है तो सुवासित लिखिएगा, ठीक है। रंग बिरंगे सुंदर फूलों से सजे वृक्षों को देखकर ऐसा लगता है मानो उनके गले में सुंदर पुष्पों की माला पड़ी हो। कवि की यह कल्पना बहुत प्रभावी बन पड़ी है। उन्होंने इतने अच्छे से पंक्तियों को रचा है कि मन मतलब मन ही नहीं हो रहा है कि मैं अपनी आंख उस दृश्य से हटा लूं। तीसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में देना है अब आपको। कृतिका हमारी पूरक पाठ्य पुस्तिका आ गई है, ठीक है। प्रश्न है, माता का अंचल पाठ में वर्णित बचपन और आज के बचपन में क्या अंतर है? क्या इस अंतर का प्रभाव दोनों बचपनों के जीवन मूल्यों पर पड़ा है? तर्क सहित आपको स्पष्ट करना है। क्या आपको प्रश्न समझ आया? बेटा देखिए, इसमें पूछा है कि माता का अंचल आपने पाठ पढ़ा तो उसमें किस तरह के बचपन का वर्णन किया गया था, तो वो जो बचपन था और आज जो बचपन आप जी रहे हैं, क्या उनमें कुछ मेल खा, खाता हुआ बचपना था? पुराना बचपन जो लेखक शिव पूजन सहाय जी ने अपना वर्णन किया था और आज का जो बचपन है उस उसका कुछ क्या प्रभाव पड़ा है, कि क्या इस अंतर का प्रभाव दोनों बचपनों के जीवन मूल्यों पर पड़ा है? तर्क सहित आपको बताना है। खेल खिलौनों व खेलने के स्थान में अंतर आया है। बिल्कुल, पहले खेत खलियानों व खुले में खेलने की जगह बचपन का अब घर या अपने कमरे तक सीमित हो गया है, ठीक है। पहले खुले में खेलते थे, मैदानों में खेलते थे, अब सिर्फ और सिर्फ घर और घर इतना और उसी में मोबाइल, बस। पहले बचपन को संयुक्त परिवार का प्रेम एवं समय मिलना, संयुक्त परिवार समझते हैं ज्वाइंट फैमिली, ठीक है। लेकिन अब एकल परिवार में कामकाजी माँ बाप के जाने के बाद एकाकीपन। अब सिंगल फैमिली है, पापा मम्मी दोनों जॉब पर हैं, बच्चा सिर्फ अकेला, ये अंतर आया है। पहले बड़ों के प्रेम के साथ साथ संस्कार मिलना, ज्वाइंट फैमिली, संयुक्त परिवार, दादा दादी चाचा चाची सब लोग रहते थे, तो वहां से अनायास ही हमें अपने आप वैल्यूज प्राप्त होती थी, संस्कार प्राप्त होते थे। परंतु अब माता पिता की व्यस्तता से संस्कारों में गिरावट का आना, कहां से आएंगे जब वो नहीं है उनके सामने, तो क्या होगा, ठीक है।
व्याख्या, माता का अंचल पाठ में वर्णित बचपन से आज के बचपन में बहुत अधिक अंतर आ गया है। पहले बच्चे सामूहिक रूप से घर के आसपास स्वच्छंद खुले वातावरण और प्राकृतिक परिवेश में खेलते थे, किंतु अब वे केवल अपने घर या अपने कमरे तक सीमित होकर रह गए हैं। उनके खेलने की सामग्री भी भिन्न है। ऐसे में बच्चे प्राकृतिक परिवेश से दूर होते जा रहे हैं। साथ ही उनमें परस्पर सामंजस्य और सहयोग भावना का भी अभाव, अभाव मतलब समझते हैं कमी हो रही है। पहले बचपन को संयुक्त परिवार का प्रेम, संरक्षण और समय प्राप्त होता था, परंतु आज एकल परिवार में रहने के कारण कामकाजी माता-पिता के कार्य पर चले जाने के बाद बच्चे एकाकीपन का अनुभव करते हैं, लोनली फील करते हैं। ऐसे में बच्चे केवल टीवी देखकर या मोबाइल पर गेम खेलकर अपनी शाम और समय बिताते हैं। पहले बड़ों के संरक्षण में रहकर उन्हें बड़ों से स्नेह के साथ-साथ कहानियों के माध्यम से उचित जीवन मूल्य और संस्कार भी प्राप्त होते थे, किंतु अब माता-पिता की व्यस्तता में बच्चों को समय ना दिए जाने के कारण बच्चों में उचित संस्कारों और बड़ों का आदर, परस्पर सहयोग और सम्मान भावना जैसी जीवन मूल्यों का अभाव दिखाई देता है। तो अंतर तो आया है। अगला प्रश्न, हमारी कृतिका बुक चल रही है। जॉर्ज पंचम की नाक पाठ में निहित व्यंग को स्पष्ट करते हुए बताइए कि मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना क्यों आवश्यक है। आपने देखा था कि किस तरह से सरकारी तंत्र आजाद होने के बाद भी, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी सरकारी तंत्र मानसिक रूप से गुलाम था और किस तरह से वो जो जॉर्ज पंचम था उसकी कटी हुई नाक को लगाने के लिए अपनी इज्जत दाव पर लगा दी थी। और अंग्रेजों के जो लिखा है ना उसमें चाटुकारिता, मूर्खता, बहुत कुछ ऐसा उन्होंने परिचय दिया। तो अब आपको यही बताना है कि जो व्यंग है, जॉर्ज पंचम की नाक में निहित व्यंग को स्पष्ट भी करना है, साथ ही साथ मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना क्यों आवश्यक है, क्यों हम मानसिक रूप से गुलाम होते हैं तो क्या होता है, हम अपने आप को स्वतंत्र कैसे बनाएं, कैसे अपने आप को अपनी जो मानसिक गुलामी है उससे हम कैसे आजादी पा सकते हैं। सत्ता से जुड़े लोगों का मानसिक पराधीनता का शिकार होना, बिल्कुल जो सत्ता से जुड़े हैं वो मानसिक रूप से जुड़े हैं, मतलब बिल्कुल पूरी तरह से गुलाम है, जी हजूर जी हुजूर करते घूमते हैं, अपना कुछ है ही नहीं, वजूद ही नहीं, अस्तित्व ही नहीं। सरकारी तंत्र में नीचे से ऊपर तक भ्रष्टाचार व्याप्त होना, क्यों?
देखते हैं, देश के सच्चे विकास व आम जनता के सच्चे सम्मान व स्वाभिमान की रक्षा के लिए मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना आवश्यक ही नहीं, अनिवार्य है। यदि इसी तरह से मानसिक गुलामी चलती रही तो हम कैसे विकास की ओर जाएंगे? हम सदियों से डेवलप्ड नहीं है, डेवलपिंग कंट्री, डेवलपिंग कंट्री, यदि ऐसा ही होता रहा तो कब हम डेवलप्ड की उसमें कैटेगरी में शामिल होंगे? विकासशील, विकासशील, विकासशील सुनते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, क्या विकसित नहीं होंगे? होंगे, है ना। देखिए, जॉर्ज पंचम की नाक एक व्यंग्यात्मक निबंध है। किसने लिखा था बताइए? यदि यहां पर आप लेखक का नाम यदि याद हो लिख दें तो अति उत्तम होगा। कमलेश्वर लेखक, ठीक है। इसमें लेखक ने तत्कालीन सरकार की मानसिक परतंत्रता, परतंत्रता मीन्स क्या होता है बेटा? गुलामी। स्वतंत्रता मीन्स आजादी, परतंत्रता मीन्स गुलामी, और औपनिवेशक दौर के विदेशी आकर्षण पर गहरी चोट की है, व्यंग किया है, करारा व्यंग किया है। अंग्रेजी हुकूमत से आजादी मिलने के बाद भी सत्ता से जुड़े लोग मानसिक पराधीनता का शिकार हैं। इसी कारण जिन अंग्रेजों ने हम पर इतने जुल्म किए उनके स्वागत में लोग पलके बिछाए खड़े हैं। साथ ही सरकारी तंत्र में नीचे से लेकर ऊपर तक भ्रष्टाचार व्याप्त है। किसके पास शिकायत लेकर जाएं, जिसके पास हम याचना लेकर जाएंगे वहीं से हमें कुछ ऐसा सुनने को मिल जाएगा तो कहीं आम जनता की तो पूछ ही नहीं है। किसी भी समस्या के आने पर एक विभाग दूसरे पर अपनी जिम्मेदारी डालकर स्वयं छुटकारा पाने की कोशिश करता है। अफसरों में चापलूसी की प्रवृत्ति व्याप्त है, चापलूसी करना है बस। लेखक इस मानसिक परतंत्रता पर व्यंग करते हुए हमें सचेत करते हैं कि देश के सच्चे विकास और आम जनता के सच्चे सम्मान और स्वाभिमान की रक्षा के लिए मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना अत्यंत आवश्यक है। अगला प्रश्न, नदी, फूलों, वादियों और झरनों के स्वर्गिक सौंदर्य के बीच किन दृश्यों ने लेखिका के हृदय को झकझोर दिया? साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। बताइए, लेखिका तो लिखा है लेकिन लेखिका थी कौन? क्या आपको नाम पता है लेखिका का? मधु कांकरिया जी। पाठ का नाम साना साना हाथ जोड़ी। आजीविका के लिए स्थानीय महिलाओं का अपनी पीठ पर बच्चे लाद कर मार्ग बनाने के लिए पत्थर तोड़ने की व्यवस्था, छोटे छोटे बच्चों को पीठ में बांधकर पत्थर तोड़ती नजर आई उनको। उस प्राकृतिक सौंदर्य के बीच भूख, दैन्य और जीवन जीवित रहने के लिए लड़ी जाने वाली जीवन की जंग, क्योंकि इतने सकरे सकरे रास्ते थे कि जरा सी नजर हटी और पाताल प्रवेश, दुर्घटना घटी।
संवेदनाओं को झकझोर देने वाली अनुभूति देखकर लेखिका द्रवित हो जाती हैं, अब मतलब अंदर तक हिल जाती हैं कि ये क्या है, कैसे यहाँ के लोग इतना देकर बहुत कम पाते हैं। व्याख्या, प्राकृतिक सौंदर्य के अलौकिक आनंद में डूबी लेखिका को निम्नलिखित दृश्य झकझोर गए। कुछ पहाड़ी स्त्रियां आजीविका कमाने के लिए पीठ पर बच्चों को लादकर कठोर पत्थरों पर बैठकर पत्थरों को ही तोड़ रही हैं। उन्हीं पत्थरों पर बैठी हैं और उन्हीं को तोड़ रही हैं। कहते हैं ना, उसी डाली पर बैठे उस पर काटोगे तो गिरोगे, लेकिन फिर भी अपनी जान की परवाह किए बिना अपने जिगर के टुकड़ों को पीठ में बांधकर रास्ता बनाना है, सबके लिए सुविधा जुटाना है। उनका क्या होगा उन्हें कुछ नहीं पता। उनके कोमल काया और हाथों में कुदाल और हथौड़े का दृश्य लेखिका के अंतर को झकझोर गया। वे मानो पहाड़ी हिम शिखरों से टक्कर लेने जा रही थीं। उन्होंने देखा कि सात आठ वर्ष की उम्र के ढेर सारे पहाड़ी बच्चे तीन साढ़े तीन किलोमीटर की पहाड़ी चढ़कर स्कूल जाते और वहां से लौटकर मां के साथ मवेशी चराते, पानी भरते और लकड़ियों के गट्ठर भी धोते हैं। ये जो दृश्य थे वो लेखिका को झकझोर गए। और क्या है, चाय के हरे भरे बागानों में युवतियों का बोकू पहने चाय की पत्तियां तोड़ना और सूरज ढलने के समय पहाड़ी औरतों का सिर पर भारी भरकम लकड़ियों का गट्ठर लेकर गाय चराते हुए लौटना आदि लेखिका के हृदय को झकझोर देने वाले ये दृश्य उस स्वर्गिक प्राकृतिक सौंदर्य के बीच भूख, मौत, दैन्य और जिंदा रहने की जंग को दर्शा रहे थे कि ये जब हमें पढ़ने में हमारी ऐसी स्थिति हो रही है तो लेखिका साक्षात रूप से जब देख रही होंगी तो अंदर से तो उनको झकझोरे ही होंगे। अब देखिए, खंड का हुआ समाप्त, खंड खा पर हम पहुंच गए हैं जो कि रचनात्मक लेखन है। ठीक है, पहला हमने देखा कि पहले दूसरे, पहला और दूसरा जो प्रश्न था खंड का का, उसमें हमें 25 से 30 शब्दों में उत्तर लिखने थे। फिर खंड आ, मतलब दूसरे प्रश्न, तीसरे प्रश्न पर हम जब पहुंचे, जब कृतिका के प्रश्न आए तो उसमें हमें 50-60 शब्दों में उत्तर लिखने हैं। अब हम चल रहे हैं खंड ख रचनात्मक लेखन की ओर, जहां पर हमें चार प्रश्नों का समाधान करना होगा और दो प्रश्न होंगे पांच पांच नंबर के और दो प्रश्न मीन्स चार प्रश्न होंगे ढाई ढाई नंबर के। ठीक है, ऑप्शंस होंगे। निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसी एक विषय पर संकेत बिंदुओं के आधार पर लगभग 150 शब्दों में अनुच्छेद लिखिए। आप ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात, अक्सर बच्चे यहाँ बहुत गड़बड़ी कर देते हैं और बाद में कहते हैं मैडम हमने सोचा ये, हमने सोचा ये, इसलिए हम ये करके आ गए। तो पहले निर्देश जो प्रश्न दिया है ना उसको ध्यान से पढ़िए कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर संकेत बिंदु लिखना है।
बहुत से बच्चे थोड़ा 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 दोनों तीनों लिखाते हैं, नहीं करना है बेटा, पहला वाला ही चेक होगा आपका, चाहे वो अच्छा लिखा हो चाहे बुरा लिखा हो। इसलिए आप जो भी पहले देख लीजिए, जितने भी ऑप्शंस दिए हैं, तीन है ना, तीन है या दो है, तो उसमें से आपको एक करना है। तो जो आपको बहुत अच्छे से आ रहा है, साथ ही साथ आपको संकेत बिंदु भी फॉलो करना है। संकेत बिंदुओं को फॉलो करते हुए, उनका पालन करते हुए हमें अनुच्छेद लिखना है और 150 शब्दों में लिखना है। अब दिया है पहला, कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई। संकेत बिंदु क्या क्या दिए हैं देखिए, कॉमन तो रहते ही हैं, पहला भूमिका और अंतिम निष्कर्ष, ठीक है, तो ये तो रहते ही हैं। बाकी सेकंड है लॉकडाउन की घोषणा, ऑनलाइन कक्षाओं का आरंभ, इसके लाभ, ऑफलाइन कक्षाओं से तुलना, तकनीकी से जुड़ी बाधाएं और निष्कर्ष अर्थात कंक्लूजन, ठीक है। दूसरा क्या है, मानव और प्राकृतिक आपदाएं। क्या क्या संकेत बिंदु हैं, जैसा कि मैंने कहा कि भूमिका और निष्कर्ष तो रहेंगे ही। प्रकृति और मानव का नाता, मानव द्वारा बिना सोचे विचारे प्रकृति का दोहन, कारण एवं प्रभाव, प्रकृति के रौद्र रूप के लिए दोषी कौन, अंत में निष्कर्ष। तीसरा, सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। संकेत बिंदु, भूमिका, सड़क सुरक्षा से जुड़े कुछ प्रमुख नियम, सड़क सुरक्षा के नियमों की अनदेखी से होने वाली हानियां, इन्हें अपनाने के लाभ और अंतिम निष्कर्ष। ठीक है, देखिए आपने कितने दिए हैं टॉपिक्स, कितने दिए हैं जल्दी बताएं। तीन टॉपिक्स हैं, आपको तीन में से किसी एक पर अपना अनुच्छेद लिखना है और अच्छे से संकेत बिंदुओं का पालन करते हुए कहां कितने अंक दिए जाएं, मतलब दिए जाएंगे, क्या आपको लिखना है वो भी अंक बताए गए हैं कि जो भूमिका होगी वो एक नंबर की होगी, जो भाषा होगी वो एक नंबर की होगी और विषय वस्तु बॉडी वो होगी तीन नंबर की। तो तीन और दो पांच नंबर हो जाएंगे। दिए गए तीन अनुच्छेदों में से किसी एक विषय पर दिए गए संकेत बिंदुओं के आधार पर लगभग 150 शब्दों में अनुच्छेद लेखन। अब देखिए ध्यान से, और जो यहां पर आपको हाईलाइटेड दिख रहा होगा, आपको ऐसा करना है। ऐसा क्या करना है कि आपको ब्लैक और ब्लू पेन यूज करना है बेटा। तो जो भी आपको लगता है कि मैंने बहुत अच्छे से लिखा है, इस पर चेकर की दृष्टि जाए, नजर जाए, तो उसको अंडरलाइन कर दीजिए ब्लैक से, या फिर ब्लैक से ही लिख दीजिए, या फिर अच्छे से अंडरलाइन कर दीजिए, ताकि जो चेकर होगा वो अच्छे से देख पाए आपके पॉइंट्स को। कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई। कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई वैश्विक महामारी कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए 24 मार्च 2020 को देश भर में लॉकडाउन लागू किया गया। ऐसे में विद्यार्थियों के लिए शिक्षा प्राप्ति की अनिवार्यता और आवश्यकता को देखते हुए राज्यों की सरकारों द्वारा स्कूली शिक्षा को ऑनलाइन करने का प्रावधान शुरू किया गया।
इसके लिए आवश्यक था कि शिक्षकों को इस नई तकनीक से जोड़कर अध्यापन कार्य में सक्षम बनाया जाए। इसके लिए एनजीओ, फाउंडेशंस और निजी क्षेत्र की तकनीकी शिक्षा कंपनियों को भी भागीदार बनाया गया। इन सबने मिलकर शिक्षा प्रदान करने के लिए संवाद के सभी उपलब्ध माध्यमों जैसे टीवी, डीटीएच चैनल, रेडियो प्रसारण, व्हाट्सएप और एसएमएस ग्रुप और प्रिंट मीडिया का भी सहारा लिया। सब कुछ बताना होगा हमें। कई संगठनों ने नए अकादमी वर्ष के लिए, अकादमी मतलब समझते हैं, एकेडमिक को हिंदी में अकादमी कहते हैं, एकेडमिक को हिंदी में अकादमी कहते हैं, वर्ष के लिए किताबें भी वितरित कर दी। उस समय उच्च शिक्षा का क्षेत्र स्कूली शिक्षा की अपेक्षा में इन नई चुनौतियों से निपटने के लिए बहुत कम तैयार था। कक्षाओं में सुचारू रूप से पढ़ाई के स्थान पर अचानक ऑनलाइन माध्यम से स्थानांतरित होने से शिक्षा प्रदान करने का स्वरूप बिल्कुल बदल गया। यद्यपि संरक्षण एवं सुरक्षा की दृष्टि से ऑनलाइन शिक्षण बहुत लाभकारी रहा। बच्चे अपने घर पर ही ऑनलाइन कक्षाओं के माध्यम से शिक्षा का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, किंतु ऑनलाइन शिक्षण में विद्यार्थियों को अध्यापकों के साथ विचारों के आदान प्रदान का मौका नहीं मिलता। मोबाइल, लैपटॉप और टैबलेट का ज्यादा उपयोग बढ़ गया है, जिससे विद्यार्थियों का स्क्रीन टाइम बढ़ने से आंखों पर विपरीत असर पड़ रहा है। अब वो पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं मोबाइल पर, तो विपरीत प्रभाव पड़ रहा है। इस शिक्षण प्रणाली से सुचारू रूप से कार्यान्वयन में निम्न आर्थिक वर्ग के विद्यार्थियों के लिए मोबाइल की उपलब्धता भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। देखिए, जो आर्थिक रूप से संपन्न थे उनके हाथ में मोबाइल्स आ गए, सारी सुविधाएं आ गई, परंतु जो आर्थिक रूप से विपन्न थे या कमजोर थे उनको तो मोबाइल जुटाना भी एक बहुत बड़ी बात थी, तो उनके सामने ये चुनौती बनकर खड़ी हो गई। जहां माता-पिता अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखना चाहते थे, वहीं ऑनलाइन कक्षाओं में बच्चों को ही मोबाइल दिया जा रहा है। ऐसे में माता-पिता भी दुविधा में हैं। बच्चों को पढ़ाना भी जरूरी है, लेकिन साथ ही उनकी सेहत भी अपनी जगह महत्वपूर्ण है। बच्चा इसको कितना समझ पा रहा है यह देखना भी आवश्यक है। लंबे समय तक मोबाइल का इस्तेमाल करने से मोबाइल गर्म हो जाते हैं और ऐसे में दुर्घटना की आशंका भी बढ़ जाती है।
किंतु वर्तमान में बार-बार कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए, जबकि लगभग पिछले दो वर्षों से विद्यार्थी विद्यालय नहीं जा पा रहे हैं, ऐसे में ऑनलाइन शिक्षण शिक्षा प्राप्त करने का एक उचित और सशक्त माध्यम बन गया, क्योंकि कोरोना जैसी महामारी, खतरनाक बीमारी से घर के बाहर रखना भी खतरा था। तो ऐसे में ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन शिक्षा एक सशक्त सशक्त माध्यम बन गया। ठीक है, अब चलते हैं हम दूसरा, कौन सा था बेटा दूसरा? मानव और प्राकृतिक आपदाएं। ठीक है, मानव और प्राकृतिक आपदाएं, प्रकृति मानव के अस्तित्व का आधार है, उसके बिना मानव के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। क्या प्रकृति के बिना मानव की कल्पना की जा सकती है? बिल्कुल नहीं, असंभव। प्रकृति अनेक रूपों में मानव का पोषण करती है। उसके खाने, पहनने, रहने की व्यवस्था प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रकृति द्वारा ही तो की जाती है। किंतु आज मानव प्रकृति के महत्व को भूलकर प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करता चला जा रहा है। प्राकृतिक संसाधन क्या है? नेचुरल रिसोर्सेस। दोहन मीन्स उनका मतलब जरूरत से ज्यादा उनका इस्तेमाल अपने लालच को पूरा करने के लिए, जिसके परिणाम स्वरूप हमें अनेक प्राकृतिक आपदाओं, नेचुरल डिजास्टर्स, प्राकृतिक आपदाएं, नेचुरल डिजास्टर्स, तो आप ये शब्द याद रखिएगा, आपको इन्हीं शब्दों का प्रयोग करना है, अंग्रेजी के शब्दों का नहीं। जैसे भूस्खलन, सुनामी, भूकंप, बाढ़, सूखे आदि प्राकृतिक आपदाओं का सामना करना पड़ रहा है। प्राकृतिक आपदा प्रकृति का मानव के प्रति रोष है। रोष मतलब समझते हैं, बताइए। प्राकृतिक आपदा प्रकृति का मानव के प्रति रोष है, गुस्सा है, क्रोध है, जिसकी अभिव्यक्ति क्षण भर में इस पृथ्वी के से मानव के अस्तित्व को मिटाने की क्षमता रखती है। अब यहां पर 150 शब्द कितने लगे आपको कि जो आपकी आंसर शीट रहेगी उसके आपको दो पेजेस तो लिखना है, क्योंकि हम सहायक क्रियाओं को ऐड नहीं करते हैं। नंबर जब शब्दों को काउंट किया जाता है या गिनती की जाती है तो वहां थे, से, हैं, वे, है ना, ऐसे शब्दों को नहीं जोड़ते, तो कम से कम आपको दो पेज तो लिखना होगा। प्राकृतिक आपदा प्रकृति का मानव के प्रति रोष है, जिसकी अभिव्यक्ति क्षण भर में इस पृथ्वी के मानव के अस्तित्व को मिटाने की क्षमता रखती है। अब क्योंकि मानव जो है अपनी लालसाओं से पीछे नहीं हट रहा है, तो प्रकृति तो क्रोधित होगी ना, तो इस तरह से वो प्राकृतिक जो आपदाएं हैं वो उसका क्रोध प्रकट करती हैं प्रकृति, कि ये भी हो सकता है यदि आपने अभी भी लालच नहीं छोड़ा तो।
प्राकृतिक कारणों के साथ साथ मनुष्य भी पर्यावरणीय असंतुलन के लिए उतना ही उत्तरदायी है। आपदा आने पर प्रकृति का तांडव देख मानव सिहर उठता है, किंतु जनजीवन के सामान्य होते ही सब कुछ भूल जाता है। अब जब कुछ ऐसा होता है तो मनुष्य सोचा नहीं नहीं हम नहीं करेंगे, ये बहुत गलती हो गई, अब हम अच्छे से उपयोग करेंगे। लेकिन जैसे ही उन समस्याओं से निकल जाते हैं फिर भूल जाते हैं और फिर पुरानी आदतों में शामिल हो जाते हैं। आज मानव वृक्षों की तेजी से कटाई और पर्यावरण प्रदूषण फैलाकर अपने क्षणिक सुख के लिए प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहा है। उत्तराखंड में घटी आपदा दैवीय प्राकृतिक आपदा ना होकर मानव निर्मित आपदा है, जिसका विकास परियोजनाओं से बड़े बांधों तक आदि से सीधा संबंध है। विकास के नाम पर पहाड़ों को चीरकर चौड़ी सड़कें बनाई जा रही हैं, नदियों का स्वाभाविक मार्ग बदला जा रहा है, वनों की निर्ममता पूर्वक कटाई की जा रही है, नदियों को बांधकर बड़ी-बड़ी जल विद्युत परियोजनाएं लागू की जा रही हैं। ऐसे में प्रकृति का रोष प्रकट करना स्वाभाविक ही तो है। क्या करेगी प्रकृति? फिर आएंगी प्राकृतिक आपदाएं। यस, प्राकृतिक आपदाओं से निपटने का मुख्य दायित्व राज्य सरकार का होता है, क्योंकि वो जिस तरह के नियम बनाएंगी उस तरह का लोगों को पालन करना ही होगा। लेकिन यदि सरकारें ही ढीली पड़ गईं, सरकार में ही कुछ एकदम नियम और कानून सख्त नहीं किए, तो आम जनता तो कुछ भी करेगी। अतः सरकार को जागरूक होना होगा। आज ऐसे उपायों की आवश्यकता है जिनकी योजना पहले से बनाई गई हो, सबको उनकी जानकारी हो, ताकि आवश्यकता के समय उनका उपयोग किया जा सके। मौसम की चेतावनी देकर, प्राथमिक उपचार के बारे में विशेष प्रशिक्षण देकर और बचाव कार्य की जागरूकता के द्वारा लाखों लोगों की जान बचाई जा सकती है। लेकिन जब सब कुछ घटित हो जाता है फिर आंख खुलती है, अरे अब हम नहीं करेंगे ऐसा। लेकिन फिर जब नॉर्मल हो जाता है, सब कुछ सामान्य हो जाता है, फिर भूल जाता है मानव। आपदा रोधी इमारतों का निर्माण करना, इमारतों की मरम्मत और उनकी नवीनीकरण भी बहुत आवश्यक है। बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग्स रहती हैं सार्वजनिक जिनको कहते हैं, बना दी गई हैं और छोड़ दी गई, भूल गए, अब उनकी मरम्मत करना भी जरूरी है। प्राकृतिक आपदाओं को रोकने में हम सबकी बराबर की भागीदारी है। हम ये सिर्फ नहीं कहेंगे सरकार जाने, सरकार जाने, सरकार जाने। कोई एक व्यक्ति सब कुछ नहीं कर सकता है, हम सबको मिलकर इसमें योगदान देना होगा, तब जाकर कहीं हम प्राकृतिक आपदाओं से बच पाएंगे। हमें अपने मोहल्ले के लोगों के साथ मिलकर पहले से ही सुरक्षा योजनाएं बनाकर समय-समय पर उनका अभ्यास करना चाहिए कि मान लीजिए खुदा ना खास्ता कुछ ऐसी घटना या दुर्घटना हो जाए तब हम क्या करेंगे, तो पहले से ये प्लान तैयार करना चाहिए ताकि हम उस आपदा से निपट सकें।
लोगों को जागरूक करने के लिए अभियान चलाने चाहिए। विद्यालय में बच्चों को जागरूक किया जाना चाहिए। हम प्राकृतिक आपदाओं को रोक तो नहीं सकते, किंतु उचित जानकारी, समुचित व्यवस्था और संगठन के हानिकारक प्रभाव को कम अवश्य कर सकते हैं। प्राकृतिक आपदाएं जो नेचुरल डिजास्टर्स रहते हैं उनको रोकना मनुष्य के वश में नहीं है, परंतु हाँ, यदि बुद्धिमानी से काम लिया गया तो इनको कम अवश्य किया जा सकता है, इनसे अपनी तो रक्षा की जा सकती है, है ना। समुचित व्यवस्था ठीक है। अतः हमें प्रकृति का संरक्षण करते हुए उससे अपना मित्रतापूर्ण संबंध कायम करना होगा और पर्यावरण संरक्षण नियमों का कड़ाई से, एकदम टाइट, कड़े रूप से अनुपालन करना चाहिए, तभी हम आने वाले खतरों से खुद को बचा सकते हैं। नहीं तो फिर चिड़िया चुग गई खेत अब पछताए होत का। जब चिड़िया चुग गई खेत तो हम सबको जागरूक होना होगा। अब इसी का आया है तीसरा, सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। लेकिन आज हम देख रहे हैं क्या तो ट्रैफिक है, जरा सा यदि सिग्नल बंद हो तो चले आते हैं यहां से भी, यहां से भी, यहां से भी, फिर एक्सीडेंट्स। थोड़ा रुकें, सावधान हो जाएं कि यहां वहां दाएं बाएं देखें, फिर आगे बढ़ें, फिर एक दूसरे पर दोषारोपण शुरू होता है। ठीक है, तो देखिए क्या क्या हमें करना चाहिए, ध्यान से देखना है हमें। आ, इन सबको देखने के लिए हर एक बात का हमें ध्यान रखना होगा। ठीक है, अभी हम पढ़ना शुरू करेंगे, आइए देखते हैं। सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। आज जिधर भी नजर दौड़ाई जाए सभी सड़कें पूरे दिन के लिए व्यस्त होती हैं। कब दिन कब रात समझ में ही नहीं आता है। वाहन अपनी उच्च गति से दौड़ते हैं। आज सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। ऐसी स्थिति में यातायात नियमों और सड़क सुरक्षा नियमों का अनुसरण करना अत्यंत आवश्यक है। सड़क सुरक्षा एक महत्वपूर्ण विषय है। सभी को सड़क यातायात नियमों की जानकारी होनी चाहिए। विश्व स्वास्थ्य संगठन 2008 में आंकड़ों के अनुसार ऐसा पाया गया है कि अस्पतालों में अधिकतर भर्ती होने और मृत्यु की मुख्य वजह सड़क दुर्घटनाएं ही हैं। अब सोचिए आप, अधिकतर एक्सीडेंट्स, ये वो, ये हो गया, वो हो गया, मतलब यही अधिकतर जो अस्पताल है ना भरे रहते हैं मरीजों से, वो यही रीजन है। सड़क पर यात्रा करते समय सभी लोगों को सुरक्षित रखने के लिए सड़क सुरक्षा नियमों का अनुसरण करना बहुत आवश्यक है। सभी को गाड़ी चलाते समय पैदल चलने वाले व्यक्तियों की सुरक्षा का विशेष ध्यान रखना चाहिए। सड़क पर चलने वाले सभी व्यक्तियों को अपने बाएं तरफ होकर चलना चाहिए, लेकिन जिसको जहां समझ में आता है चल जाते हैं। ठीक है, सड़क पर गाड़ी घुमाते समय गति धीमी रखनी चाहिए और अधिकृत सड़कों और रोड जंक्शन पर चलते समय ज्यादा सावधानी बरतनी चाहिए।
दो पहिया वाहन चालकों को अच्छी गुणवत्ता वाले हेलमेट पहनने चाहिए और गाड़ी की गति निर्धारित सीमा पर ही रखनी चाहिए। ना तो बहुत तेज ना इतना स्लो कि पीछे वाला चिल्लाने लगे अरे भैया सो गए क्या। <laughs> ठीक है, सभी वाहनों को दूसरे वाहनों से निश्चित दूरी बनाकर रखनी चाहिए। यदि ये ट्रैफिक नियम रूल्स सब अच्छे से पालन करेंगे ना कि इतनी स्पीड में चलाना है, इतना डिस्टेंस रखना है, तो शायद हम दुर्घटनाओं से बच सकते हैं। सड़क पर चलने वाले सभी लोगों को रोड पर बने निशान और नियमों की जानकारी भी होनी चाहिए। यात्रा के दौरान सड़क सुरक्षा के नियम और कानूनों को हमें सदैव ध्यान में रखना चाहिए। यात्रा के दौरान किसी भी प्रकार के मादक द्रव्यों और मोबाइल का प्रयोग कदापि नहीं करना चाहिए, नहीं तो ध्यान जाएगा वहां और एक्सीडेंट होगा यहां। ठीक है, सामान्य जनता के बीच जागरूकता उत्पन्न करने के लिए कार्यशालाओं का आयोजन करना चाहिए। पाठ्यक्रम में मूल सड़क सुरक्षा पाठ जोड़ने के द्वारा सुरक्षा नियमों की जानकारी देना, ग्रीन क्रॉस कोड अर्थात रुको, देखो और सुनो फिर पार करो के बारे में लोगों को जागरूक कराना अति आवश्यक है। हमें अपने वाहन के बारे में मूल जानकारी होनी चाहिए। साथ ही दूरदर्शन और रेडियो के माध्यम से भी डॉक्यूमेंट्री बनाकर सड़क सुरक्षा नियमों का प्रसारण करते रहना चाहिए। हर एक व्यक्ति को किसी मान्यता प्राप्त स्कूल के द्वारा अधिकृत प्रशिक्षकों के निर्देशन में रक्षात्मक वाहन चालन कोर्स अवश्य पास करना चाहिए। ये बहुत अच्छा पॉइंट है, एक बार मैं फिर पढ़ूंगी कि हर एक व्यक्ति को किसी मान्यता प्राप्त स्कूल के द्वारा अधिकृत प्रशिक्षकों के निर्देशन में रक्षात्मक वाहन चालन कोर्स अवश्य पास करना चाहिए और जो पास करने का जो कार्ड होगा, जो सर्टिफिकेट होगा, उसी के बाद उनका लाइसेंस होना चाहिए। कई बार लोग लंबे समय तक अपनी निजी वाहनों को बिना किसी नियमित रखरखाव और मरम्मत के उपयोग करते रहते हैं कि काम तो चल रहा है, ठीक है। ऐसे वाहन हमारे जीवन के लिए खतरा बन जाते हैं और हम ये भली भांति जानते हैं कि जीवन से अनमोल कुछ भी नहीं है, हमारी सुरक्षा से बढ़कर कुछ भी नहीं है। तो हम अपनी जान के प्रति ही यदि लापरवाह रहेंगे तो हम किसके प्रति सही होंगे। अतः आ, क्या करना है, ऐसे वाहन हमारे जीवन के लिए खतरा बन जाते हैं। अतः यह आवश्यक है कि समय से वाहनों की वाहनों की मरम्मत के साथ साथ उनकी ठीक से कार्य करने की स्थिति के प्रति भी हम आश्वस्त रहें। किसी भी यात्रा जाने से पहले प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स, फर्स्ट एड बॉक्स, आपातकालीन टूल, उचित बचाव उपकरण रखने के साथ साथ वाहन की भी पूरी जांच करनी चाहिए। सड़क सुरक्षा में ही हमारे जीवन की रक्षा है। सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा, बहुत अच्छा है। तो इस तरह से हमें सटीक वाक्यों की सहायता से ये लिख देना है अनुच्छेद। फिर देखिए आपको कितने अच्छे से अंक प्राप्त हो जाएंगे। अब आता है हमारा प्रश्न पांचवा। आपकी चचेरी दीदी कॉलेज में दाखिला लेना चाहती हैं, किंतु आपके चाचा जी आगे की पढ़ाई ना करवाकर उनकी शादी करवाना चाहते हैं। इस बारे में अपने चाचा जी को समझाते हुए लगभग 120 शब्दों में एक पत्र लिखिए। पत्र लेखन आ गया है पांच नंबर का। अथवा अथवा आएगा, ऑप्शन आएगा हर एक में, या तो आपको ये करना है या आपको ये करना है। अब यहां पर ध्यान से दीजिए बेटा कि पत्रों के कितने प्रकार होते हैं? दो। एक होता है औपचारिक, दूसरा होता है अनौपचारिक। औपचारिक मींस फॉर्मल लेटर, ठीक है, ऑफिशियल लेटर, और अनौपचारिक मींस इनफॉर्मल लेटर। तो अब बताइए, इसमें से मैं इसको भी पढ़ रही हूं, आप बताएंगे कौन सा औपचारिक है कौन सा अनौपचारिक। आपके क्षेत्र में सरकारी राशन की दुकान का संचालक गरीबों के लिए आए अनाज की कालाबाजारी करता है और कुछ कहने पर उन्हें धमकाता है। उसकी शिकायत करने हेतु लगभग 120 शब्दों में जिला अधिकारी को पत्र लिखिए। जिला अधिकारी कौन? कलेक्टर। अब बताइए इसमें से अनौपचारिक और औपचारिक कौन सा है? औपचारिक पत्र कौन सा है? ये, ठीक है बेटा, ये है हमारा औपचारिक पत्र, क्योंकि ये संबंधित है ऑफिस, कार्यालयों से, तो ये हुआ औपचारिक। और ये है हमारे रिश्तेदारों, हमारे सगे संबंधियों के लिए पत्र लिख रहे हैं, तो ये है अनौपचारिक। ठीक है, समझ आया? ये है अनौपचारिक। औपचारिक मीन्स फॉर्मेलिटीज, कहते हैं अरे ज्यादा औपचारिकताएं नहीं निभानी है, ज्यादा औपचारिक मत बनिए, be normal, don't be formal. ठीक है, तो फॉर्मल लेटर मीन्स औपचारिक, इनफॉर्मल लेटर मीन्स अनौपचारिक। यहां पर कंफ्यूज ना हो। जो भी हम अपने सगे संबंधियों को लिखते हैं, रिश्तेदारों को लिखते हैं, मम्मी पापा चाचा भैया किसी को भी लिखेंगे तो वो कौन से पत्र होंगे? अनौपचारिक। जब हम किसी ऑफिस में लिखेंगे या किसी को भी शिकायती हो या अनुमति पत्र हो, कुछ भी हो, जैसे हम प्राचार्य को लिखेंगे, तब वे कौन से पत्र होंगे बेटा? औपचारिक, क्योंकि हमें उनमें अपनी औपचारिकताएं निभानी होंगी। तो ये वाला है हमारा अनौपचारिक और ये है हमारा औपचारिक पत्र। क्लियर हुआ औपचारिक और अनौपचारिक में अंतर?
देखिए, दिए गए दो पत्रों में से किसी एक विषय पर लगभग 120 शब्दों में पत्र लिखना है आपको। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आरंभ तथा अंत की औपचारिकताएं। औपचारिकता, अब आप कहेंगे ये औपचारिकताएं सब में लिखना है क्या, मतलब हमें क्या लिखना चाहिए? आदरणीय पिताजी लिखेंगे हम, फिर आपका प्रिय पुत्र लिखेंगे हम, तो ये तो हमें लिखना ही होगा। तो वो होगा हमारा स्टार्टिंग और एंड का एक नंबर। विषय वस्तु या जो बॉडी वो रहेगी तीन नंबर की, और हमारी भाषा, किस तरह की भाषा का हम प्रयोग करते हैं, लिखित भाषा अच्छी होना चाहिए, उत्कृष्ट होनी चाहिए, क्योंकि तभी तो भाषा के लिखित रूप को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। कितने प्रकार की होती है भाषा? लिखित भाषा, मौखिक भाषा और सांकेतिक भाषा। तो जो लिखित भाषा है वो अधिक प्रमाणिक मानी जाती है। तो लिखित भाषा में हम बोलचाल की भाषा के शब्दों को यदि जोड़ देंगे तो वो उतनी अच्छी नहीं मानी जाएगी। इसलिए जब भी हम लिखते हैं कुछ तो उसमें अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। पत्र लेखन, ठीक है, अब हम यहां पर लिखेंगे अपना जो भी एड्रेस है, ठीक है, 35 अशोक विहार, नई दिल्ली, दिनांक जिस भी दिनांक आप डालें, आदरणीय चाचा जी सादर चरण स्पर्श। ठीक है, यहां पर हमने लिख दिया आदरणीय चाचा जी सादर चरण स्पर्श, आशा है आप सपरिवार सकुशल होंगे, हम लोग भी यहाँ ठीक हैं। चाचा जी, मुझे कल ही स्नेह का पत्र प्राप्त हुआ, जिससे मुझे ज्ञात हुआ कि वह आगे की पढ़ाई के लिए कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, किंतु आप इसके लिए सहमत नहीं हैं और उसका विवाह करके अपने दायित्व से मुक्त होना चाहते हैं। अब क्या कह रहे हैं, क्या होता है देखते हैं। चाचा जी, स्नेहा सदैव एक कुशाग्र छात्रा रही है। कुशाग्र मतलब समझते हैं, इंटेलिजेंट, एकदम ब्रिलियंट, ठीक है। और उसने अपनी बारहवीं की परीक्षा जिला स्तर पर तृतीय स्थान प्राप्त कर बहुत अच्छे अंकों से उत्तीर्ण की थी। जो बारहवीं की परीक्षा दी थी वो पूरे जिला में, पूरे डिस्ट्रिक्ट में थर्ड आई थी, ठीक है। उत्तीर्ण करना मतलब बहुत अच्छे से पास होना। ऐसे में इतनी अल्प आयु में उसका विवाह कर लेना उचित नहीं होगा, उसका विवाह नहीं होना चाहिए। अब तो सरकार द्वारा भी लड़कियों के विवाह योग्य 18 साल की उम्र को बढ़ाकर 21 वर्ष किए जाने से संबंधित विधेयक संसद में पेश किया गया है। अतः कानूनी दृष्टि से भी यह अनुचित होगा। मेरा आपसे अनुरोध है कि कृपया, अधिकतर बच्चे कृपया लिखते समय आधा पा बनाते हैं, आधा पा नहीं आएगा बेटा, हमें पूरा पा लिखना है, कृपया, ठीक है। कृपया आप स्नेहा को आगे पढ़ने की अनुमति प्रदान कर उसे आत्मनिर्भर बनने का अवसर प्रदान करें, ठीक है।
मुझे पूर्ण विश्वास है कि स्नेहा निश्चित ही शिक्षित होकर अपने परिवार को गौरवान्वित करेगी। अब देखिए कितने अच्छे शब्दों का प्रयोग हुआ है, गौरवान्वित। आशा है आप मेरा यह अनुरोध स्वीकार करके उसे शीघ्र कॉलेज में प्रवेश दिलवा देंगे। आदरणीय चाचा जी को मेरा सादर प्रणाम और स्नेहा को शुभ आशीर्वाद कहिएगा। आपका भतीजा अमित। इस तरह से आप अपने कौन सा पत्र है, अनौपचारिक पत्र को पूरा कर सकते हैं, लेकिन उसकी भाषा देखिए कितनी अच्छी है। इसी तरह की भाषा का हमें प्रयोग करना, ये नहीं चाचा जी नमस्कार, आ, मुझे पत्र मिला लेकिन उसमें अच्छा नहीं लगा, उसमें लिखा था कि स्नेहा की शादी करना, ऐसे नहीं। अच्छे अच्छे शब्दों का हमें प्रयोग करना है ताकि हमें पांच में से पांच नंबर मिलने पर या पांच में से पांच नंबर देने पर जो चेकर होंगे वो मजबूर हो जाएं। एक और था अथवा, अब उसमें है हमारा औपचारिक। कैसे लिखेंगे? सेवा में जिला अधिकारी मेरठ उत्तर प्रदेश, दिनांक, विषय लिखना है। यस, बहुत से बच्चों का मैं देखती हूं कि अनौपचारिक पत्र में भी विषय लिख देते हैं। विषय चाचा जी को से विवाह की मना करने हेतु। नो नो नो, औपचारिक पत्र में ही हमें विषय लिखना होता है बेटा। अनौपचारिक में विषय लिखकर आप अपने एक नंबर को पहले ही काट के मत रख दीजिएगा, ठीक है। औपचारिक पत्र means official letter, official letters में ही हमें विषय लिखना होता है। सरकारी राशन की दुकान के संचालन में अनियमितता की शिकायत हेतु, ठीक है महोदय, इस पत्र के माध्यम से मैं मैं यहां पर मैं मैं आएगा जहां पर हम दो मात्राएं लगाते हैं, मैं आपका ध्यान अपने क्षेत्र प्रीतनगर मवाना जिला मेरठ में संचालित सरकारी राशन की दुकान की ओर आकर्षित करना चाहता हूं। महोदय, सरकार द्वारा सरकारी राशन की दुकानों के संचालन का उद्देश्य गरीबों के लिए मुफ्त अथवा कम मूल्य पर अनाज उपलब्ध कराना होता है। मुफ्त भी है और कम मूल्य भी है, किंतु अत्यंत खेद का विषय है। खेद किसे कहते हैं? दुख। तो अच्छे शब्दों का प्रयोग करना है, मतलब एक लगना चाहिए कि बच्चा बहुत अच्छे से पढ़ता है। अत्यंत खेद का विषय है कि हमारे क्षेत्र में सरकारी राशन की दुकान का संचालक गरीबों के लिए आए अनाज की काला बाजारी करता है। जब भी उपभोक्ता राशन लेने के लिए उसकी दुकान पर जाते हैं तो वह कुछ ना कुछ बहाने बनाकर उन्हें निर्धारित राशन नहीं देता और बाजार में अधिक मूल्य पर उस अनाज की कालाबाजारी करता है। जब लोग उसे ऐसा करने से रोकते हैं या अपना विरोध प्रकट करते हैं तो वह उन्हें धमकाता है।
इस संबंध में स्थानीय पुलिस चौकी में भी कई बार शिकायत दर्ज कराने का प्रयास किया गया है, किंतु कोई उचित कार्यवाही नहीं की गई। मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि कृपया इस विषय में शीघ्र संज्ञान लेते हुए उक्त सरकारी राशन की दुकान के संचालक के विरुद्ध आवश्यक अनुशासनात्मक कार्यवाही करके स्थानीय निवासियों की इस समस्या का समाधान करने की कृपा करें। सधन्यवाद, दिनेश कुमार, प्रीतम नगर, मवाना, जिला मेरठ। इस तरह से आप पत्र को लिख सकते हैं, औपचारिक पत्र, ठीक है। आया प्रश्न छठवां, कौन सा है? छठवां। इसमें क्या है? विज्ञापन। अब विज्ञापन कैसा होना चाहिए? एडवर्टाइजमेंट एकदम आकर्षक, चित्रात्मक, ऐसा लगे कि देख कर ही बस हमें तो यही करना है। आपको अपना फ्लैट किराए पर देना है, इसके लिए लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। शब्द तो होंगे ही, साथ ही साथ चित्र भी होंगे। बच्चों में ये अक्सर ये जिज्ञासा है या ये पूछ रहे हैं कि क्या मैडम हम कलर पेन का यूज कर सकते हैं, तो बेटा नॉट नीडेड, ठीक है। आप अपने ब्लैक और ब्लू पेन का ही यूज करिएगा। हाँ, पेंसिल से शेडिंग कर सकते हैं आप, कलर्स का मत करिएगा यूज। अच्छे से अच्छे शब्दों का यूज करें, आप अपनी रचनात्मकता पेन के माध्यम से भी दिखा सकते हैं। और दूसरा क्या है, आपकी दीदी ने संगीत कला केंद्र खोला है, इसके प्रचार प्रसार के लिए लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। अब चलते हैं कि पहले हम फ्ला-, फ्लैट किराए पर देना है उसके लिए। हाँ हाँ, एक और आएगा कि सामाजिक, क्योंकि ढाई ढाई नंबर के हैं ये, ये भी ढाई का, ये भी ढाई का, मतलब इसमें से एक करेंगे तो ढाई नंबर का, ठीक है। सामाजिक संस्था सवेरा के नशा मुक्ति जागरूकता अभियान के लिए लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञान तैयार, विज्ञापन तैयार कीजिए। बहुत कम कीमत में स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के लिए लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। हम्म, अब देखिए आपको क्या करना है। का और खा प्रश्नों में से दिए गए दो दो विषयों में से एक एक संदेश लगभग 50 शब्दों में लिखना है। अर्थात टोटल संदेश लेखन के लिए विषय आएंगे चार, ये पहले दो, दूसरे दो, इसमें से भी एक करना है, इसमें से भी एक करना है, ठीक है। तो क्या करना है हमें, इसमें से भी एक, इसमें से भी एक। इसको सुनिए, हमारे पास कितने आए थे पता चल रहा है ना बेटा कि ढाई ढाई नंबर के हमारे हैं। एक बार और सुन लीजिए ध्यान से कि यहां पर नंबर लिखा है आपके, ये है ढाई नंबर का, एक और का में है, वहां भी दो ऑप्शन है, वो भी ढाई के। तो हमारे दो विज्ञापन मिलकर हमारे पांच नंबर होंगे। तो एक विज्ञापन नहीं लिखकर आना है, टोटल हमारे का में से एक करना है, खा में से एक करना है, तो ढाई नंबर का में मिलेंगे आपको, ढाई नंबर खा में मिलेंगे। इस तरह से आपके पांच नंबर होंगे, ठीक है।
अब देखिए कि विषय वस्तु कितने की रहेगी, एक अंक, प्रस्तुति एक अंक, भाषा आधा अंक। तो बहुत अच्छे से एकदम ऐसा कर दीजिए कि बस लगे कि ओह क्या बात है। किराए के लिए खाली है। अब आपको लिखना है अपना फ्लैट किराए पर देना है। इतना सुंदर फ्लैट किराए पर देना है तो आएंगे ना लोग कि कैसे दिया, कितना दिया। देखिए पहले तो इस चित्र को देख लीजिए आप, ऐसा नहीं उसमें समय आप ज्यादा नहीं लगाएंगे, पहले आप एक फ्रेम तैयार कर लेंगे, ठीक है, कि हमें क्या बनाना है। किराए के लिए खाली है एक सुविधा संपन्न आकर्षक फ्लैट नेहरू कॉलोनी देहरादून में, जिसमें दो बेडरूम, एक ड्राइंग रूम, रसोई घर, पूजा घर, दो शौचालय, दो बालकनी और सुंदर बगीचा उपलब्ध है। 24 घंटे बिजली, पानी की सुविधा, दो वाहनों हेतु उचित पार्किंग की सुविधा है। किराया बीस हजार रुपए प्रति माह। इच्छुक व्यक्ति शीघ्र संपर्क करें। देखिए इस तरह से लिखना है, सिर्फ संपर्क सूत्र नहीं, इच्छुक व्यक्ति शीघ्र संपर्क करें श्री आबासा, क्योंकि नाम नहीं लिखते हैं, चौहत्तर Tilak road Dehradun, mobile number ये ये डैश डैश। तो ये हो जाएगा आपका ढाई नंबर। अब यहां आप फ्लैट्स बना दीजिए, जल्दी कीजिए, मौका हाथ से निकल ना जाए। इस तरह से भी लिख सकते हैं आप, और जितना आकर्षक हो आप बनाइए। किराए के लिए तो हो गया। अब है कि क्या आपकी संगीत में रुचि है, संगीत अकादमी खोलना है ना, क्या आपकी संगीत में रुचि है तो आइए और शीघ्र लाभ उठाइए इस सुअवसर का। आपके नगर में खुल गया है सरस्वती संगीत कला केंद्र। अब यदि संगीत से संबंधित कुछ आता है तो आपको संगीत से जितना आप बना सकते हैं, कुछ चित्र बना दीजिए, गिटार बना दीजिए, तबला बना दीजिए, बांसुरी बना दीजिए, शहनाई बना दीजिए, जो भी आपसे बनता है बना दीजिए। लेकिन हाँ, कुछ आप यदि कोटेशंस या कहावतें या इस तरह की बातें, तुकबंदी कुछ लिख देंगे तो उसमें जान आ जाएगी। जैसे योग्य, अनुभवी और गुणी संगीत विशेषज्ञों द्वारा गायन एवं तबला, सितार एवं हारमोनियम, बांसुरी आदि वाद्य यंत्रों के प्रशिक्षण की सुविधा, विभिन्न आयु वर्ग के विद्यार्थियों के लिए अलग-अलग कक्षाएं, सब कुछ, सारी विशेषताएं आपको बतानी होंगी कि कोई क्यों आपके संगीत कला केंद्र में आए, क्यों एडमिशन लेगा, ये सब कुछ बतानी होगी। उचित शुल्क एवं गुणवत्ता युक्त प्रशिक्षण, भातखंडे एवं प्रयाग संगीत समिति द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रमों की भी व्यवस्था। इच्छुक व्यक्ति शीघ्र संपर्क करें। पंद्रह बटा बीस बड़ा बाजार, रामनगर, जिला नैनीताल, मोबाइल इतना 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 करके ये दे दीजिए। तो कैसे नहीं आपको ढाई नंबर देंगे चेकर, अवश्य देंगे मेरे बच्चों। तो बहुत अच्छे से आपको विज्ञापन तैयार करना है। अब आ गया है नशा मुक्ति, क्या करना है इसमें आप देखिए कुछ इस तरह के बना दीजिए ऐसा, और उसको आपने देखे होंगे ना कई चित्र बने रहते हैं, इसमें बिल्कुल साफ साफ नजर आता है कि नहीं, निषेध, ठीक है।
सबल राष्ट्र का है आधार, सबल राष्ट्र का है आधार, नशा मुक्त हो संपूर्ण परिवार। कुछ पलों का आनंद पड़ सकता है जीवन पर भारी, नशे की गंदी आदत है सबसे बड़ी बीमारी। तो कुछ तुकबंदी टाइप लिख दीजिए, आप तो टेंथ में है, हिंदी को बिल्कुल बसा कर रखिए यहाँ पर। सिगरेट, तंबाकू, मदिरा, गुटखा एवं अन्य मादक पदार्थों के सेवन से बचें। मादक द्रव्यों के सेवन के पातक दुष, घातक दुष्परिणाम, घातक, ठीक है। स्वास्थ्य की क्षति, सामाजिक प्रतिष्ठा की हानि, सड़क दुर्घटनाओं को निमंत्रण, बिखरता परिवार। और सबके बाद आप चाहें तो ये लगा सकते हैं, ये विस्मयादिबोधक चिन्ह बिल्कुल लगा सकते हैं, ठीक है। सामाजिक संस्था सवेरा द्वारा नशा मुक्ति जागरूकता हेतु जनहित में जारी। अपने प्रियजनों को नशे की जानलेवा लत से छुटकारा दिलाने हेतु आज ही संपर्क करें। मोबाइल, ये इस तरह से आप मोबाइल नंबर लिख देंगे। समझ में आया कि कुछ तुकबंदी शब्दों का प्रयोग करके आपको विज्ञापन को इतना आकर्षक बना देना है कि बस लगे कि मजा आ गया, बिल्कुल क्या लिखा है बच्चे ने, ठीक है। आगे चलते हैं। आ गया सबसे कीमत, सबसे कम कीमत में सबसे अधिक समय तक चार्ज रहने वाली बैटरी युक्त मोबाइल। और आजकल तो मोबाइल की बहुत जरूरत है, तो आप अच्छे से मोबाइल का चित्र बना दीजिए और कुछ ऐसे सेंटेंसेस, कुछ ऐसे वाक्यों का प्रयोग कीजिए कि बस मोबाइल खरीद ही लें कोई, <laughs> मतलब आपके विज्ञापन को ढाई नंबर मिल ही जाए। स्मार्ट मोबाइल कंपनी का नया चमत्कार, new wonder smart mobile phone एवं मैजिक मोबाइल फोन, आकर्षक रंगों एवं डिजाइनों में थ्री जी और फोर जी सुविधा के साथ उपलब्ध। जितना स्मार्टली आप विज्ञापन को लिखेंगे ना, मजाल है कि हम मतलब जो भी चेकर हैं वो आपके नंबर काट लें। आज ही अपने नजदीकी मोबाइल की दुकान पर जाइए और ले जाइए अपना पसंदीदा फोन। सभी प्रमुख स्टोरों पर उपलब्ध मोबाइल डीलर सीधा कंपनी से संपर्क करें और आकर्षक उपहारों का लाभ उठाएं। पहले आए पहले पाएं, और इस तरह से संपर्क सूत्र लिख दें तो आपको मिल जाएंगे ढाई नंबर। ढाई नंबर की तो बात है, लेकिन यह कला की बात है कि आप किस तरह से, तो मोबाइल का चित्र आप बना दीजिएगा। आप तो वैसे भी इतने स्मार्ट हैं कि मोबाइल का चित्र तो सबका बहुत अच्छा बनने वाला है, ये मुझे पता है, ठीक है। तो इस तरह से हम विज्ञापन बना देंगे। और क्या-क्या आप कर सकते हैं कलात्मक तरीके से, क्रिएटिव ऐसे रहिएगा कि बहुत अच्छे से सब कुछ हो जाएगा। आ गया है अंतिम प्रश्न सातवां, क्या है इसमें बताइए, देखते हैं।
राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा एन टी एस ई में पहला स्थान प्राप्त करने पर अपने मित्र को लगभग 40 शब्दों में शुभकामना संदेश भेजना है। अब आ गए हैं हम संदेश लेखन पर। सबसे पहले हमने किया था अनुच्छेद लेखन, पत्र लेखन, विज्ञापन लेखन और अब आ गया है संदेश लेखन, ठीक है। अथवा साहसिक कार्य के लिए बाल वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाले अपने मित्र को लगभग 40 शब्दों में बधाई संदेश लिखना है। कम से कम 40 शब्दों में संदेश, संदेश को आपको बिल्कुल इनबॉक्स में ही लिखना है, बॉक्स के अंदर ही लिखना है, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या है। खा में भी दो ऑप्शंस, का से भी आपको आ, मतलब का जो है उसमें भी दो मिलेंगे, एक करना होगा। खा में भी दो ऑप्शंस दिए जाएंगे, उसमें से एक आपको करना होगा। हर एक संदेश लेखन ढाई नंबर का है, ढाई और ढाई मिलके पांच बनेंगे। विज्ञापन भी ढाई ढाई नंबर के हैं, दो में से एक, दो में से एक, ठीक है। केरल के निवासी अपने मित्र को ओणम के अवसर पर लगभग 40 शब्दों में एक बधाई संदेश लिखिए। भैया भाभी की पहली वैवाहिक वर्षगांठ पर लगभग 40 शब्दों में एक शुभकामना संदेश लिखिए। आइए देखते हैं। उत्तर का और खा प्रश्नों में से दिए गए दो दो विषयों में से एक संदेश। किस तरह से अंक विभाजन दिया है, रचनात्मक प्रस्तुति कि आप स्टार्ट कैसे करेंगे, आप शुरुआत कैसे करेंगे, वो रचनात्मकता, आपकी क्रिएटिविटी दिखाइए यहाँ पर। विषय वस्तु, जो आपको विषय दिया है, जो भी आपको विषय मीन्स टॉपिक दिया है, उसको आप कितने अच्छे से ग्रहण करके शब्दों के माध्यम से वहां पर लिख पाएंगे। भाषा, किस तरह की भाषा का आप प्रयोग करेंगे। कहते हैं ना बेटा, अब आप कहेंगे सिर्फ आधे नंबर की हम कैसी भी भाषा, नो, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, बूंद बूंद से सागर भरता है। तो आपको हर एक अक्षर, हर एक शब्द का, हर एक वाक्य का ध्यान देना होगा, ताकि इतना पॉइंट वन क्या इतना सा भी नंबर ना कटे आपका, ठीक है। अब देखिए बधाई संदेश सबसे पहले हमें लिखना होता है, जैसे ये हमारी कॉपी है तो लेफ्ट हैंड साइड हम लिखेंगे तारीख, लिख दिया ये। उसके बाद हम लिखेंगे इस साइड समय, राइट हैंड साइड, ठीक है। अपनी कॉपी के, मेरे मुझे मत देखिएगा, जो कॉपी में आप लिख रहे होंगे तो लेफ्ट हैंड साइड जाएगी आपकी डेट और राइट हैंड साइड जाएगी आपका समय। प्रिय मित्र अभिनव, राष्ट्रीयता परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने के लिए हार्दिक बधाई और असंख्य शुभकामनाएं, अनंत अनंत शुभकामनाएं, अनेक अनेक शुभकामनाएं या असंख्य शुभकामनाएं। निश्चय ही तुम्हारी दृढ़ इच्छा शक्ति, अथक परिश्रम और निरंतर अभ्यास का परिणाम है। हम सभी मित्रों को तुम्हारी इस उपलब्धि पर बहुत गर्व है। ईश्वर तुम्हें जीवन के हर क्षेत्र में सफलता प्रदान करें। सुधांशु, अपना नाम लिख दीजिए, काल्पनिक नाम, ठीक है। ये हो गया, मिल जाएंगे ढाई नंबर आपको। अब क्या है, एक और बधाई संदेश, जैसा कि अभी मैंने बताया, कौन सा हाथ है ये, कॉपी के साइड वाला, left hand side, right hand side लिखना है आपको समय, लेफ्ट हैंड साइड लिखना है आपको दिनांक, और लेफ्ट को क्या कहते हैं, बाया दाया, ठीक है, ये है बाया, ये है दाया। प्रिय मानव, बाल वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने की अभूतपूर्व उपलब्धि की बहुत बहुत बधाई।
अपनी जान की परवाह ना करके जिस प्रकार तुमने विद्यालय के चार विद्यार्थियों को डूबने से बचाया वह अतुलनीय है। अतुलनीय मतलब इनक्रेडिबल, तो इनक्रेडिबल को क्या कहते हैं? अतुलनीय, ठीक है। इस साहसिक कार्य से तुमने अपने विद्यालय ही नहीं परिवार, समाज और राष्ट्र को भी गौरवान्वित किया है। इस शब्द को आप बिल्कुल अच्छे से सीख लीजिए, समझ लीजिए, यह हर जगह काम आता है। पत्र लेखन में भी आएगा, अनुच्छेद लेखन में भी आएगा, विज्ञापन लेखन में भी आ सकता है कि आप कर सकते हैं गौरवान्वित, है ना। तो ये, ये आपने किया है गौरवान्वित, तो इस तरह से ये शब्द आप बहुत गौरव, प्राउड, ठीक है। सुखद भविष्य की असंख्य शुभकामनाएं, तुम्हारा मित्र जतिन। ये हो गया आपका विज्ञापन। अब आ गए हम ख पर। दिनांक, एज आई टोल्ड यू, आपकी कॉपी के लेफ्ट हैंड साइड दिनांक, राइट हैंड साइड टाइम, ठीक है। ओणम पर्व पर सजी रंगोली, घर घर बनते हैं पकवान। और ओणम पर्व पर सजी रंगोली, घर घर बनते हैं पकवान। आओ मिलजुल पर्व मनाएं, नीका दौड़ संगीत और गान। नौका दौड़, नौका दौड़ है, ठीक है, ओणम पर। फिर से मैं पढ़ती हूँ, ओणम पर्व पर सजी रंगोली, घर घर बनते हैं पकवान, आओ मिलजुल पर्व मनाएं, नौका दौड़ संगीत और गान। इस तरह से यदि आप किसी भी, चाहे वो आपका विज्ञापन लेखन हो, चाहे आपका अनुच्छेद लेखन हो, कुछ भी संदेश लेखन, उसमें यदि आप कहावतों को जोड़ देंगे, कुछ तुकबंदी लगाकर जोड़ देंगे, तो आपकी क्रिएटिविटी और दिखाई देगी। क्या लिखा है? प्रिय मित्र, ओणम के पावन पर्व की आपको सपरिवार बधाई और मंगल कामनाएं। ईश्वर से प्रार्थना है कि यह पर्व हम सबके जीवन में उल्लास, समृद्धि एवं सुख शांति लाए और संपूर्ण विश्व में प्रेम, बंधु के भाव का प्रसार करे। इस तरह से आपको अच्छे से लिख देना है। उसके बाद लिखना है तुम्हारा मित्र रंजन। यदि हम अच्छे शब्दों का प्रयोग करेंगे और बहुत सोच समझ कर लिखेंगे तो हमें ढाई में से ढाई नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा बेटा। देखते हैं अथवा में क्या था। फिर वही सेम कि अपनी कॉपी के लेफ्ट हैंड साइड में डेट लिखना है, राइट हैंड साइड में टाइम लिखना है, समय, ठीक है। आदरणीय भैया और भाभी जी, विवाह की प्रथम वर्षगांठ की हार्दिक बधाई। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि जो भी हमारा विषय होगा उसको आप हाईलाइटेड करेंगे, थोड़ा बोल्ड लेटर्स में लिखेंगे, थोड़े से बड़े अक्षरों में लिखेंगे। जैसे आपको ब्लैक और ब्लू पेन यूज करना है ना, तो ब्लैक से लिख दीजिए इसको। प्रेम और विश्व बंधन यूं ही बना रहे, हर पल खुश रहे आप, यह अवसर बार बार आए। हर मुश्किल में साथ एक दूसरे का रहे, ईश्वर का आशीर्वाद आप दोनों पाएं।
आपके सुखद भविष्य की मंगल कामनाओं के साथ आपका अग्रज, आपकी अनुजा। अग्रज मतलब बड़े भाई, अनुजा मीन्स छोटी बहन। तो यहाँ पर आदरणीय भैया और भाभी जी को प्रथम वर्षगांठ, मतलब समझते हैं ना, वैवाहिक वर्षगांठ की हार्दिक बधाई दी गई है और इतने अच्छे से लिख दिया गया है। तो जो भी विषय है उसको आप बोल्ड लेटर्स में लिखेंगे, ठीक है। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपने बड़े अच्छे से ये समझा और आपको बिल्कुल समझ में आया होगा कि हमको किस तरह से पेपर की तैयारी करनी है। जब हम परीक्षा हॉल में जाएंगे तो पेपर को देखकर किसी भी तरह से घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। हमारे मस्तिष्क में यहाँ पर सब कुछ समाया हुआ है, क्योंकि हम एक अच्छे श्रोता हैं और एक बहुत अच्छे दर्शक हैं। यदि हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो निसंदेह आपकी परीक्षा का परिणाम भी बहुत अच्छा आएगा। लापरवाही नहीं करना है, गंभीरता के साथ हर एक परीक्षा को पूर्ण विश्वास के साथ देना है। अच्छी भाषा, अच्छे शब्दों का प्रयोग करके परीक्षा देना है। जो भी निर्देश दिए रहते हैं उनको बारीकी से पढ़ना है, ध्यानपूर्वक पढ़ना है और हर एक जो ऑप्शंस रहेंगे उनको ध्यान से पढ़िएगा। अक्सर आप बच्चे जल्दबाजी में दोनों कराते हैं, दोनों को थोड़ा-थोड़ा लिख देते हैं और घर आके देखते हैं मैडम ओह मुझे तो ये आता था या नहीं आता था, मुझे लगा दोनों करना है। नहीं करना है। First you read it carefully. जितने अच्छे से आप पढ़ोगे उतने अच्छे से आप उत्तर दे पाओगे। और एक बात ध्यान से सुनिए, परीक्षा का समय दो घंटे रहेगा, लिखना बहुत है आपको, ये पहले से तैयार होकर बैठिए, क्योंकि आपके प्री बोर्ड्स हुए होंगे, टेस्ट हुए होंगे, आपको एक अनुभव तो हुआ होगा और आपका यही सुनने में आया है कि मैडम समय तो कम पड़ा इसलिए हमारा रह गया, इसलिए हम ऐसी राइटिंग लिखा है, काटा पीटी हुई हमसे। नो, अब आपको पता है कि उतना ही समय मिलेगा, ना तो वहां समय बढ़ाया जाएगा ना पेपर को छोटा किया जाएगा। करना क्या है, आपको अपने आप में विकास करना है। स्पीड स्टार्टिंग से ही तेज रखनी है ताकि हमारे हर एक पेज की लिखावट समान रहे, जिससे आपका जो विश्वास है, जो विश्वसनीयता है चेकर के मन में बनी रहे कि हाँ बच्चे ने लिखा है। दूसरी चीज, ऐसा भी नहीं कि इतने सुंदर ऐसे लिख रहे हैं, पता चला खंड का ही किया खा पूरा रह गया, ऐसा भी नहीं करना है। तो ना तो बहुत अच्छा लिखने के चक्कर में आधा पेपर छोड़ के आना है, ना बहुत जल्दी लिखने के चक्कर में डेढ़ घंटे में टाटा बाय बाय कह देना, फिर कहते अरे चाहता तो अच्छे से लिख सकता था। इसलिए प्रैक्टिस कीजिए, पेपर को देख, वीडियो को देखेंगे ना तो सामने पेन और कॉपी लेकर बैठिए, इतने सारे आप सॉल्व करिएगा और भी आपके सामने हम सैंपल पेपर्स लेकर आएंगे। तो बेटा बस मैं यही कहूंगी कि बहुत सारी शुभकामनाएं हैं हमारी। Magnet Brains आपके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देता है कि हमारे बच्चे अच्छे से पढ़ेंगे और परिणाम बहुत अच्छा लेकर आएंगे। बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि Magnet Brains हमेशा से आपके लिए कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन शिक्षा देगा मुफ्त। जी हाँ, हंड्रेड परसेंट एजुकेशन फ्री।
तो अधिक से अधिक वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।